अन्ना प्रशांत भूषण जी के फ्लैट पर थे और ये था कि सरकार शायद उनको गिरफ्तार कर लेगी। मैं एम एच ए कवर किया करता था, होम मिनिस्ट्री कवर किया करता था। वहाँ मुझे किसी अफसर ने हिंट किया कि अन्ना को हम कल सुबह गिरफ्तार कर लेंगे। अरविंद केजरीवाल जी थे उस वक्त ऑफिस में, तो मैं उनके यहाँ गया। मैंने कहा कि अरविंद जी वो अन्ना को कल अरेस्ट कर लेंगे। तो उन्होंने अरविंद जी को विश्वास नहीं हुआ। आ, मैंने कहा मैं आपको हंच नहीं बता रहा हूँ, मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ, मैं एम एच ए से आ रहा हूँ, मुझे ये पक्का पता है कि कल ये इस इस तरीके का होने वाला है। ये हम सब के अंदर जो एक आम आदमी है, जो बदलाव चाहता है, जो अच्छे अच्छी दुनिया का, एक ईमानदार दुनिया का सपना देखता है, वो हम सब के अंदर है। हम सबको मिलके अपनी बिट करनी पड़ेगी। ये सबसे बड़ी बहन है, हम चार भाई बहन हैं, वो इंडोनेशिया में रहती हैं। तो she call मी और उन्होंने कहा कि आज़ादी की लड़ाई चल रही है, भारी बैठ के देखता रहेगा या इसमें कूदेगा।
अच्छा, बहन ने खुद कहा।
हाँ, और उसने बोला कि ऐसा है बच्चे बच्चे सब हम लोग देख लेंगे, तू ना ये कर, इसमें कूद, वरना बाद में बहुत तकलीफ होगी कि हमारे सामने इतिहास एक मोड़ पर, एक मुहाने पे खड़ा था, देश को हमारी जरूरत थी और हम हिस्सा नहीं ले पाए।
अरे वाह, अरे
एक्चुअली आम आदमी पार्टी के लोग कभी बूढ़े नहीं होंगे, वो एक ना एक मोमेंट में फ्रोजन है। उनकी जिंदगी में इतना रोमांच है जितना किसी सॉकर के मैच में नहीं हो सकता। आम आदमी क्या कर सकता है? अगर वो एवरेस्ट पे चढ़ सकता है, अगर वो चांद पे जा सकता है, तो वो ये तथाकथित चाणक्यों को एक नहीं तीन तीन बार पटक भी सकता है।
नमस्कार दीपक जी। और जो हमारे आने वाले समय के नेता हैं, आम आदमी पार्टी ज्वाइन करेंगे, कार्यकर्ता बनकर, नेता बनकर या कार्यकर्ता से नेता की यात्रा करेंगे, उन तक हम कुछ कहानियाँ सुनाना चाहते हैं, उन तक कहानियाँ पहुँचाना चाहते हैं कि कैसे जो आज के हमारे लीडर्स हैं, कैसे जीते हैं, कैसे उठते हैं, क्या करते हैं और कैसे उनकी यात्रा अभी तक रही है, ताकि उनके मन का जो कोई संकोच है राजनीति ज्वाइन करने का, उसको हम कई हद तक सुलझा सकें।
नमस्कार शरीन भाई, जैसे आपने बहुत सारी फिल्मों में, हिंदी फिल्मों में हम लोग तो बड़े हुए फिल्में देखते हुए कहते नहीं है कि प्यार किया नहीं जाता हो जाता है।
हो जाता।
तो मैं बड़ा एक अकड़ू जर्नलिस्ट हुआ करता था, न्यूज़ एक्स एक चैनल है, उसका ब्यूरो चीफ था।
हम्म।
जब ये मूवमेंट चल रहा था, एंटी करप्शन मूवमेंट चल रहा था, जिसको हम अन्ना मूवमेंट भी कहते हैं, तो मैं इसको देख रहा था और देखते देखते ऐसा हुआ जैसा पूरे देश में एक साथ लोगों को हुआ, ये सबके जीवन में घटना घट रही थी। अचानक मुझे लगा कि मुझे इन लोगों से हमदर्दी हो रही है।
हाँ।
तो हम लोग जब journalism में आए, चूंकि मैं तो बड़े इसको एक कॉज की तरह journalism में आया था, तो हमको ये था कि हमें इंडिपेंडेंट रहना है। तो पहली चीज, you will be surprise to know, मैंने लाइव करने बंद कर दिए अन्ना आंदोलन पे कि मैं बायस्ड हूँ, मेरे दिल में इनके लिए हमदर्दी है तो मैं इनके लिए लाइव नहीं करूंगा। और बाकी रिपोर्टर्स करते थे। लेकिन धीरे धीरे ऐसा हुआ कि लगा शायद जीवन का मकसद यही है। इसीलिए तो मैं घर से निकला था, इसीलिए मैंने इंजीनियरिंग छोड़ के और journalism किया कि देश बदलना है, व्यवस्था परिवर्तन करना है। और ये करने के लिए आ, किसी को शायद आ, हम सभी को मिलके कुछ कुछ करना होगा और कोई खास लोग नहीं जन्म लेंगे, कोई अवतार नहीं होगा। ये हम सब के अंदर जो एक आम आदमी है, जो बदलाव चाहता है, जो अच्छे अच्छी दुनिया का, एक ईमानदार दुनिया का सपना देखता है, वो हम सब के अंदर और हम सबको मिलके अपनी बिट करनी पड़ेगी। तो बस ऐसे ही ये इन्फेक्शन हुआ और शुरू में जो इन्फेचुएशन था वो फुल फ्लेजेड लव अफेयर हो गया। अच्छा, मैं देख ही रहा था, थोड़ा संकोच था मेरे मन में। मेरी दीदी जो बड़ी बहन है, मेरी सबसे बड़ी बहन है, हम चार भाई बहन हैं, वो इंडोनेशिया में रहती हैं। तो she called मी और उन्होंने कहा कि आज़ादी की लड़ाई चल रही है, भारी बैठ के देखता रहेगा या इसमें कूदेगा।
अच्छा, बहन ने खुद कहा।
हाँ, और उसने बोला कि ऐसा है, बच्चे बच्चे सब हम लोग देख लेंगे, तू ना ये कर, इसमें कूद, वरना बाद में बहुत तकलीफ होगी कि हमारे सामने इतिहास एक मोड़ पर, एक मुहाने पे खड़ा था, देश को हमारी जरूरत थी और हम हिस्सा नहीं ले पाए।
अरे वाह, अरे वाह। यूजुअली हम ये देखते हैं कि परिवार वाले लोग, भाई हो, बहन हो, पिता हो, माता हो, वो बचते हैं कहीं ना कहीं।
हम्म, हम्म।
वो ये एक्सपेक्ट करते हैं कि आप राजनीतिक आंदोलन में, क्या आंदोलन में हिस्सा ना लें, बचते हैं इससे कि भैया ये तो एक झमेला है, ये बड़ा अनयूजुअल है कि एक बहन खुद अपने भाई को कहे कि भैया शामिल हो, कोशिश कर जो कर सकता।
हाँ, मेरी बेटी तो बहुत छोटी थी, घर में सभी लोग, मतलब लोगों ने देखा, किसी को पता नहीं था।
हम्म
और मैं ऐसे परिवार से नहीं आता हूं जिसकी कोई बहुत सेविंग्स हो या कोई बहुत आ, ऐसी चीज़ हो जिसके सहारे बाकी ज़िंदगी कट सके। नौकरी पेशा लोग हैं, मेरे फादर भी एक गजेटेड ऑफिसर थे सेंट्रल गवर्नमेंट में। लेकिन जब वो हुआ तो शायद सभी लोग चाह रहे थे कि इस बदलाव में हिस्सा लेना चाहिए। लोगों ने सवाल जरूर पूछे, लोगों ने पूछा कि कैसे होगा, तो हम सब ने कहा देखेंगे, हो जाएगा कुछ कुछ।
हम्म
और ऐसे अचानक एक सेटल्ड लाइफ से एक बतौर जर्नलिस्ट आप स्टैब्लिश थे और अचानक आप सोचते हैं कि नहीं, नौकरी छोड़ो, अब इस आंदोलन में आना, देश बदलना है, देश को ज़रूरत है। तो हमें लगा कि आज़ादी की दूसरी लड़ाई चल रही है जो अभी तक चल रही है, तब ये पता लगा कि ये जो क्रांति की ज्वाला ये लगातार जलनी चाहिए। क्रांति कोई ऐसी चीज नहीं है जो अभी दो साल होगी और एक ऑब्जेक्टिव को लेके होगी, वो कंप्लीट हो जाएगा। मुझे लगता है जिस संपूर्ण क्रांति की बात हम लोग करते हैं, जिस मुकम्मल क्रांति की बात करते हैं, जिस व्यवस्था परिवर्तन की बात करते हैं, उसमें रुकना नहीं है। सब लोग अपनी अपनी जगह अपनी अपनी बिट कर सकते हैं, लेकिन उनको अपनी जिंदगी का एक महत्वपूर्ण हिस्सा इस देश को, अपने आसपास के समाज को, अपनी दुनिया को देना होगा, तभी हम बदलाव एक्सपेक्ट कर सकते हैं, वो फिर किसी भी तरीके का हो। तो मुझे लगता है कि ये चीज़ है जो अभी भी बहुत सारे लोग मिलते हैं शालीन भाई, आंदोलन के दौरान जब हम दौरे करते हैं तब मिलते हैं, उसी तरह का उत्साह दिखाई देता है। तो मुझे लगता है कि वो सारे आम लोग थे जो इकट्ठा हुए, आम आदमी थे जो इकट्ठा हुए इसी तरीके से। इसीलिए you know आम आदमी पार्टी के जो लोग हैं, it's a bunch of people who have very interesting stories to tell.
Yes,
सबकी जिंदगियां, जिंदगियों में इसी तरह की कहानियां हैं।
बिल्कुल।
जी,
journalism के दिनों की कुछ कहानी सुनाएं।
journalism मेरा बड़ा शौक था। मैं जब ये शुरू हुआ, मैंने सोचा कि स्टूडेंट से एक प्रोफेशनल की ज़िंदगी में जाना था, तो मुझे journalism से भी इसी तरह का प्यार हुआ।
हाँ।
और मैं कानपुर शहर में रहता था, तो वहाँ पे जो अखबार थे उनके दफ्तरों में जाता था, वहाँ लेख लिखना शुरू किया, पढ़ना शुरू किया।
हम्म।
अरुण शौरी साहब के इन्वेस्टिगेटिव journalism से बहुत प्रभावित था, उनके कॉलम्स पढ़ता था, उनको फ़ोन करना शुरू किया और उन्होंने बहुत प्यार दिया मुझे और गाइड किया मुझे।
हम्म।
तो आपको बताऊं, मैं बारहवीं में ही दिल्ली भागा जर्नलिस्ट बनने के लिए।
अच्छा।
तो <laughs> मैं अरुण शौरी साहब के घर पहुंचा तो उन्होंने मुझसे कहा कि एक समय होता है अगर आपको पत्रकार बनना और कुछ करना है तो आप ग्रेजुएशन तो करके आइए। मैं वापस गया, तीन साल ग्रेजुएशन किया और जैसे ही खत्म हुआ मैं वापस दिल्ली भाग आया जर्नलिस्ट बनने के लिए। तो मैं एक शादी के लिए दो बार फरार हुआ, <laughs> दो बार भागा, तब जर्नलिस्ट बना। और बहुत एक्साइटेड था journalism के लिए।
हम्म।
और उस तरह से चूंकि अरुण शौरी साहब से प्रभावित था तो इन्वेस्टिगेटिव journalism भी काफी किया।
हम्म।
और तब पता चला कि दरअसल इंडियन एक्सप्रेस क्यों लिखता है journalism of courage, journalism और करेज का क्या रिश्ता है।
hmm.
और तो मुझे लगता है कि वो चीजें जब मैं, जो चीजें मुझे इंस्पायर कर रही थी वो आज भी उतनी रेलेवेंट है।
हम्म।
जैसे हमने फिर अपने आंखों के सामने journalism की हत्या होते देखी, जिस तरह इसको खत्म होते हुए देखा, तो मुझे लगा कि ये इश्यूज अभी भी उतने रेलेवेंट हैं, अच्छे journalism की अभी भी उतनी जिम्मेदारी है।
हम्म।
पर फिर हुआ यूं कि करीब अठारह उन्नीस साल journalism करने के बाद मुझे लगा कि डायरेक्ट इंटरवेंशन की जरूरत है, तो हम डायरेक्ट इंटरवेंशन में आ गए।
हम्म।
हमने सोचा कि जन आंदोलन से जुड़ना जरूरी है, इस नौकरी में रह के वो काम नहीं हो पाएगा, हमारे हाथ में जो हथियार है वो इतने मजबूत नहीं है।
पर आप उस समय भी इतने ही करेजियस थे जितने आज हैं।
हाँ, शानदार। मुझे लगता है कि आ, आदमी एक ही होता है, चाहे वो खिलाड़ी बने, चाहे वो माउंटेनियर बने, चाहे वो गोल्फर बने, चाहे वो फौज में चला जाए, वो जन आंदोलन में आ जाए, आपको एक्स्ट्रॉर्डिनरी कुछ करने के लिए अपने अंदर एक एक्स्ट्रॉर्डिनरी फील की जरूरत होती है। तो वो जब होता है तो जैसे आपके बारे में आपकी स्टोरी बड़ी इंस्पायरिंग है, मैं सोचता हूँ कैसे नशे के खिलाफ एक बड़ी लड़ाई से आप जुड़े और आपने अपनी ज़िंदगी उसमें दे दी। तो वो journalism में जब आप होते हैं, बहुत बड़े बड़े चैलेंजेस होते हैं, बहुत थ्रेट्स होती हैं, आपको लगता है इतने बड़े माफिया से टकराना हो पाएगा नहीं हो पाएगा, और फिर आप करते हैं। और जब आप उस हिम्मत से काम करते हैं तब आप विश्वास नहीं करेंगे, बड़ी जो इम्पॉसिबल चीजें होती हैं। आज उतना समय नहीं मैं आपको journalism की स्टोरी सुना पाऊं। बरखा मेरी एडिटर थी, बरखा दत्त। हम लोग बीएमडब्ल्यू केस की तफ्तीश कर रहे थे और ये एकदम इम्पॉसिबल हो गया था कि हम उसको ब्रेक कर पाएंगे।
हम्म।
आ, पहला चरण हमने कर दिया था, जो बड़े बड़े लॉयर्स थे उन्होंने हमको सू कर दिया था, एनडीटीवी प्रॉब्लम में था। तो एक दिन बरखा ने मुझे कहा कि दीपक आप ये कर सकते हैं, चाहे छह महीने लग जाएं, आप ऑफिस मत आइए, जो भी रिसोर्सेज चाहिए आप इस केस को क्रैक कीजिए, उनको एक्सपोज कीजिए। कोई क्लू नहीं था, कोई लीड नहीं थी। मैं तीन फोटोग्राफ लेके शिमला चला गया और अंत में जो हमने ब्रेक किया वो इतना बड़ा स्टोरी था कि उस उस वक्त देश के जो सबसे नामचीन वकील थे उनकी सीनियरिटी लूज हुई और सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ऐसी इन्वेस्टिगेशन हमने पहले नहीं देखी। तो जब आप करने चलते हैं तो पूरी प्रकृति आपके साथ आ जाती है, पता नहीं कहां कहां से लोग आपको मदद करने आते हैं।
बिल्कुल ठीक है। सुनने में आता है एक बार आप स्टिंग के दरमियान डॉन भी बने थे कुछ?
हाँ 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 जी, एक बड़ा रैकेट चल रहा था एक्चुअली पंजाब में, लुधियाना में, एक जो बुलेट प्रूफ शील्ड वगैरह बनाते हैं, बुलेट प्रूफ व्हीकल्स बनाते हैं, आ, नहीं लीगल।
हाँ। अच्छा। इलीगल। अच्छा।
तो उनका एक रैकेट ये चल रहा था कि वो गवर्नमेंट वगैरह के लिए तो बना ही रहे थे, डिफेंस को सप्लाई कर रहे थे, but at the same time they were also supplying illegal bullet proof vehicles to mafia dons.
Oh my God.
तो मैं एक पूर्वी उत्तर प्रदेश का डॉन बन के गया। मेरे पुलिस के दोस्तों ने मुझे अपना एक गनर दिया, वो ए के फोर्टी सेवन लेके मेरे साथ वो मेरा गनर बना और एक मेरा दोस्त और वीपन लेके गया और हम लोगों ने उनसे डील स्ट्राइक की और उन्होंने पूरी कहानी सुनाई कि कैसे उनने उत्तर प्रदेश के जो बड़े कुख्यात लोग थे, मुख्तार अंसारी, मुन्ना बजरंगी, उनको कैसे उन्होंने व्हीकल्स दिए। उन्होंने कुछ पॉलिटिशियंस के नाम भी बताए कि इनको भी हमने इलीगली सप्लाई किए हैं और उन्होंने हमें दो व्हीकल्स बेचने का सौदा किया, स्टिंग किया हमने, फिर आ, उनको एक्सपोज किया। सी एन एन आई बी एन का ये स्टोरी था। तो वो सारा निकल के आया, तो बहुत मज़ेदार था, बहुत रिस्क था। हम लोग शूट करने जाते थे तो इस तरह चारों तरफ हथियारबंद लोग खड़े होते थे। उसके बीच में हम जब करके आए, हमारे प्रोड्यूसर हुआ करते थे, आ, उन्होंने कहा कि why don't you also do a P to C from there, piece to camera. और हमने कहा let's do it. तो हम लोग वापस चले गए, उन्होंने जो किया था, और उतने सारे लोगों के बीच में हमने एक ड्रामा किया एज if हम पूजा कर रहे हैं, और उसके बीच में ही हम लोगों ने पी टू सी भी किया।
अच्छा।
वो स्टोरी बहुत हिट हुआ।
अच्छा।
तो बड़ा मजा आता है, बड़ा किक मिलता है जब आपको लगता है कि आप जो ताकतवर लोग हैं, जिन्होंने सिस्टम को हाईजैक करने की कोशिश की है, जो सोचते हैं कि वो कानून से ऊपर, उनको आप अपने journalism से उनको एक्सपोज करते हैं और पूरी सिस्टम की आंखें खोलते हैं, तो बहुत जबरदस्त किक मिलता है।
हम्म। बहुत बड़ी बात। क्या बात।
काफ़ी काफ़ी इंस्पायरिंग है। तो कैसे आपने journalism की नौकरी छोड़ी, कैसे आम आदमी पार्टी ज्वाइन करने का मन हुआ आपका? उस समय परिवार के बीच में क्या चल रहा था, कैसा रहा सब कुछ?
हाँ, देखिए, परिवार तो ज़्यादातर ये जानता था कि मैं जब स्टोरीज वगैरह करने जाता था तो बहुत स्टोरीज वगैरह डिस्कस नहीं करता था कि क्या स्टोरी करने जा रहा हूँ। अपन एक मिशन में चले आते थे, जब वो टीवी पे आती थी तभी पता चलता था कि कोई स्टोरी हो रही। इधर जब ये अन्ना आंदोलन शुरू हुआ, मैं गया, मैंने इसको देखा और हम सबके दिलों में जैसी धड़कन आपने महसूस की थी वैसी मैंने महसूस की थी, वो चल रहा था। अन्ना प्रशांत भूषण जी के फ्लैट पर थे और ये था कि सरकार शायद उनको गिरफ्तार कर लेगी।
मयूर विहार की बात कर रहे हैं। जी जी, मैं वहीं था।
जी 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 जी। उस रोज मैं होम मिनिस्ट्री में था, मैं एम एच ए कवर किया करता था, होम मिनिस्ट्री कवर किया करता था।
ओह।
वहाँ मुझे किसी अफसर ने हिंट किया कि अन्ना को हम कल सुबह गिरफ्तार कर लेंगे।
हम्म।
तब मुझे नहीं पता क्या हुआ। मुझे ये हमारे journalism के एथिक्स के खिलाफ था। मैं एक तरफ से काम कर रहा था और मैं बहुत ही एथिकल journalism के फेवर में रहा हूँ हमेशा, पर मुझे नहीं पता क्या हुआ। मैं वहाँ से चुपचाप निकला, मैंने अपनी कार उठाई और मैं ड्राइव करते हुए हवाई जहाज़ की तरह सीधे कौशाम्बी पहुंचा। और इत्तेफाकन वहाँ पे अरविंद केजरीवाल जी थे उस वक्त ऑफिस में, तो मैं उनके यहाँ गया। तब हमारा रिश्ता एक लीडर का और एक वॉलंटियर का रिश्ता नहीं था, तब एक जर्नलिस्ट का और ऐसे रिश्ता था। तो मैं उनके पास गया और मैंने कहा कि अरविंद जी, वो अन्ना को कल अरेस्ट कर लेंगे। तो उन्होंने अरविंद जी को विश्वास नहीं हुआ। आ, मैंने कहा मैं आपको हंच नहीं बता रहा हूँ, मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ, मैं एम से आ रहा हूँ, मुझे ये पक्का पता है कि कल ये इस इस तरीके का होने वाला है। थोड़ी देर चर्चा हुई, इसके बाद अरविंद जी कौशाम्बी ऑफिस में नीचे आए फर्स्ट फ्लोर से और एक छोटा सा जुलूस हमारा निकला। हल्की हल्की बारिश हो रही थी, एक स्टूल पे अरविंद जी ने खड़े होके गज़ल गाई दुष्यंत की कि हो गई है पीर पर्वत सी पिघलनी चाहिए।
पीर पर्वत सी पिघलनी चाहिए,
और मुझे लगा हल्की हल्की बारिश हो रही है और हम लोग कोई होंगे तीस पैंतीस लोग होंगे, मैं भी उस भीड़ में खड़ा हुआ था तीस पैंतीस लोगों के साथ। अरविंद जी एक छोटे से स्टूल पे खड़े होके ये गजल गा रहे थे, हम सारे लोग गुनगुना रहे थे और मैंने भी गुनगुना चालू किया। मैं उस दिन इस आंदोलन में पूरे तौर पे फॉर्मली आ गया। इसके जी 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 हाँ हाँ हाँ।
दुष्यंत कुमार की पंक्तियों के साथ। हम्म।
तो इस तरह से आ, फिर अगले दिन जो हुआ वो आपको पता ही है।
हम्म। मैं वहीं था जिस समय अरेस्ट हुआ, हम अन्ना के लिए जूस लेके आ रहे थे और लिफ्ट में हमारे साथ पुलिस के लोग भी चले।
तो जी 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 जी
हमने बोला भैया हम जूस देने जा रहे हैं, बोले रुको एक मिनट, और साथ में वो लिफ्ट में चले और हम अन्ना को जूस भी नहीं पिला पाए क्योंकि अनशन शुरू करने से पहले वो ये आखिरी जूस लेना चाहते थे।
हाँ जी हाँ जी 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 जी
बहुत बहुत ही यादगार समय था और आज भी ऐसी बहुत सारी यादगार स्टोरीज हम रोज़ कलेक्ट कर रहे हैं आप जैसे दोस्तों की मदद से।
हम्म हम्म हम्म
तो आम आदमी पार्टी में भी आप बहुत सारे पदों पर रहे, आपने अरविंद जी का सेक्रेटेरिएट संभाला, एक journalism आपके अंदर ज़िंदा रही, एक जर्नलिस्ट आपके अंदर ज़िंदा रहा।
हाँ हाँ हाँ।
जब आप आम आदमी पार्टी में ज्वाइन कर लिए, उसके बाद कैसे कैसे घटना चक्र चला?
बड़ा इंटरेस्टिंग था वो भी।
हम्म।
आ, आ, अरविंद जी से मुलाकात हुई फॉर्मली ज्वाइन करने के लिए। आपको याद है गिरनार में उनके अपार्टमेंट में ये हुआ कि अब फॉर्मली ज्वाइन करेंगे। आ, तो मैंने कहा कि मैं तो ये काम कर रहा हूँ। अरविंद जी ने कहा कि आप नौकरी छोड़ दो।
अच्छा।
तो मैंने कहा नौकरी छोड़ दूं? बोले हाँ, ये बच्चे बच्चे ना सब भगवान पालता है, हम लोग के मन का भ्रम है कि हम लोग पाल रहे हैं। मनीष जी भी बैठे हुए थे वहीं उनके अंदर बेडरूम में, अरविंद जी थे, मनीष जी थे, मैं था। बोले देखो मनीष को देखो, मुझे देखो, हम लोगों ने नौकरी छोड़ दी, हमारे बच्चे तो पल गए, है ना, देश को ज़रूरत है, आप नौकरी छोड़ दीजिए। तो मैंने कहा कि मैं एक जिम्मेदार अधिकारी हूँ, मैं ब्यूरो चीफ हूँ, तो मुझे तो हैंडओवर देने में एक महीने का टाइम लगेगा, कौन सक्सेसर होगा, किसको हैंडओवर दूंगा, तो मैं अपने एडिटर से बात करता हूँ और आपको बताता हूँ। बस इसके बाद फिर मनीष जी के साथ था उनके पटपड़गंज ऑफिस में, आ, मेरा ख्याल दूसरे तीसरे दिन, और उन्होंने सारे जर्नलिस्ट को एक मैसेज कर दिया कि कोई अगर सवाल आपको पूछना है, क्वेरी करनी है तो आप दीपक भाई को फ़ोन कर लें, उनका नंबर ये है।
हम्म।
तो मुझे उन्होंने जैसे ही मुझे बताया, मैंने कहा कोई लैपटॉप है क्या? तो जो लैपटॉप था मैंने तुरंत ही खोला और अपने ऑफिस को अपना <laughs> रेजिग्नेशन लिख के भेजा। My editor call, he said are you mad? <laughs> तो मैंने कहा कि हो गया, अब तो हो गया। बट मेरे साथी बहुत प्यार करते थे, मेरे एडिटर, मेरे जो चैनल चला रहे थे वो सारे लोग, तो उन्होंने मुझसे कहा कि आप क्यों जा रहे हो? तो मैंने उनसे कहा कि कुछ नहीं, मैं सोच रहा हूँ किताब लिखूंगा, hundred days of people's government.
हम्म।
तो उन्होंने मुझसे कहा लिख के आ जाओ। तो आपको पता है फिर हंड्रेड डेज तो हुए नहीं पीपल्स गवर्नमेंट के, फोर्टी नाइन डेज ही हुए थे। लेकिन वो फिर आने का मैंने तय कर लिया था। मेरे एडिटर बहुत जहांगीर पोचा, is no मोर, तो उनसे मैंने कहा, सबसे पहले उनसे जैसे कन्फेस करते हैं ना किसी प्रीस्ट को जाके, मैंने उनसे कहा कि मुझे तो मोहब्बत हो गई, मैं तो आम आदमी पार्टी <laughs> ज्वाइन करने की सोच रहा हूँ। बोले you will you will be surprised to know, he said go with your eyes closed and if you contest elections I will donate one lakh rupees.
hmm. अरे वाह, क्या बात।
That's what he said.
<laughs>
तो uh, वो ही he was a great support.
हम्म।
और किसी ने मुझे डिसवेट नहीं किया, किसी ने मुझे डिस्करेज नहीं किया।
हम्म।
सवाल जरूर पूछे कि घर कैसे चलेगा, ये कैसे होगा, और बहुत ही टफ टाइम भी आया, फाइनेंशियली बहुत टफ टाइम आया। कई बार हम लोगों ने चीज़ें खड़ी करने की कोशिश की, वो सारी बिखर गई, इनकम के जो सोर्सेज थे वो सारे ड्राई अप हो गए, सेविंग्स सारी डिप्लीट हो गई, ये ऐसे टाइम आए। लेकिन बाद में वो अरविंद जी की बात जो है ना, मैं फिर सोचता हूँ, उन्होंने कहा था ये बच्चे बच्चे सब भगवान ही पालता है, तुम बड़े काम में लगो। मैं तो एक बड़े गीता पाठी परिवार से आता हूँ, तो आपने एल आई सी में देखा होगा योग क्षेम महाम्यम लिखा हुआ है।
योगक्षेम
तो योग क्षेम महाम्यम भगवान कृष्ण की लाइनें हैं।
जी।
उन्होंने गीता में कहा है कि योग यानी जो तुम्हें प्राप्त करना है, क्षेम माने जो तुमने प्राप्त किया उसकी रक्षा करना है, ये दोनों काम मेरे हैं, ये काम मैं कर दूंगा तुम्हारे लिए, तुम मेरे काम करो।
अनन्य आश्रितन्तो माम ये जना पर्युपासते तेषां नित्य भुक्ता नाम योगक्षेम वहाम्यहम्।
जी, यस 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 यस, योग क्षेम महाम्यम। तो वो मुझे लगता है कि वो सच है। अगर आप समाज के काम में लगते हैं तो आपका काम चल जाता है, ठीक है। बहुत लग्जरियस लाइफ नहीं हो पर काम अपना चल जाता है। कई बार छोटी छोटी कंसल्टेंसी चालू की, कुछ कुछ काम किया, कुछ कुछ छोटे छोटे, और चल गया, सब ठीक हो गया। तो मुझे लगता है कि बहुत चिंता इसकी करनी नहीं चाहिए, बल्कि मैं तो जो यंग लोग हैं उनसे कहना चाहूँगा कि जीवन के लिए बहुत ज़्यादा पैसे की ज़रूरत नहीं है, काम चल जाता है।
बिल्कुल।
और अभी तक अगर आप देखें, चाहे वो गांधी हों, चाहे वो विनोबा हों, चाहे तिलक हों, ये सारे सामान्य लोग थे और आ, इनका जीवन चल गया। ये ऐसा नहीं हुआ कि मतलब विवेकानंद जी अपने मेमोयर्स में लिखते हैं कि किस तरह गरीबी और तंगी से उनको गुजरना पड़ा उनके परिवार को, लेकिन मुझे लगता है कि ये सारी चीजें हो जाती हैं। जो बड़ा मकसद है उसके लिए अगर काम करने के लिए आप एक बार भी सोचेंगे तो ज्यादती करेंगे अपने आप से।
बिल्कुल ठीक, बहुत बड़ी बात।
जी
अब जब आपने नौकरी छोड़ने की बात कर रहे थे तो मुझे मेरा किस्सा याद आ रहा था।
हाँ।
मैंने अपने ऑफिस में सात दिन की छुट्टी मांगी थी और मैं अपैरल हाउस में काम किया करता था, और मुझे कहा गया कि भैया सात दिन तो नहीं है, अभी ऑटम विंटर सीज़न की प्रेजेंटेशन शुरू करनी है।
हाँ। जी। हम्म।
ये बात है अप्रैल के आंदोलन की, पाँच अप्रैल से जो आंदोलन शुरू हुआ था दो हज़ार ग्यारह में, उससे पहले मैं काम कर रहा था एज ए वॉलंटियर।
जी। जी जी जी।
जब नौकरी छोड़ने की मन में कुछ नहीं था, पता नहीं था नौकरी छोड़ेंगे, उन्होंने छुट्टी देने से मना कर दिया।
हाँ। हाँ। हाँ।
उन्होंने कहा दो दिन ले लो, उसके बाद आ जाओ। दो दिन की छुट्टी हुई, अगले दिन का काम मिला हुआ था, तो मना कैसे करें, तो काम ले लिया मैंने। अब सुबह उठा तो ऑफिस से कॉल आने शुरू हो गई, कितने बजे पहुंच रहे हो, और मेरे को उधर से काम भी सबमिट करना है।
हम्म।
तो मैंने ऑफिस को बोला मैं आपको एक ईमेल करके बताता हूँ, और वो ईमेल मेरा उस कंपनी के साथ आखिरी कम्युनिकेशन था।
हम्म। अच्छा, कम्युनिकेशन।
मैंने वो मैसेज उनको छोड़ दिया कि मैं आज से रिज़ाइन दे रहा हूँ, आपका लैपटॉप और I card मैं भिजवा दूँगा।
हम्म। हम्म।
और उसके बाद से सफ़र शुरू हुआ, मैंने वापस कॉर्पोरेट नहीं ज्वाइन किया।
<laughs> वाह।
आइए बैठते हैं।
आए
<laughs>
शालीन भाई, मैं आपसे एक बात बताऊं, गीता आ, मैं दो पुस्तकों के बारे में बताता हूँ।
हम्म।
मैं दसवीं में था तो मैंने किताब खरीदी खलील जिब्रान की दी प्रोफेट, और वो मैंने फिर बीस साल बाद पढ़ी।
अच्छा।
पहला चैप्टर पढ़ा, समझ में नहीं आया, मैंने रख दी।
फिर 20 साल बाद मैंने वो किताब पढ़ी, 20-22 साल बाद वो किताब पढ़ी, मुझे लगा कि दुनिया की बेहतरीन किताबों में किताब है। गीता भी आप पे खुलती जाती है, जैसे जैसे आप पढ़ते जाते हो एक एक नई नई चीज़ निकलती जाती है, एक एक चीज़ का अर्थ निकलता चला जाता है।
बिल्कुल।
कल मेरी बेटी से मेरी बात हो रही थी, उतना समय नहीं मिलता, अभी उसने I T JEE mains दिया है तो उसका रिजल्ट आया था।
हम्म। कितनी बड़ी है? अच्छा।
तो मैं एक सरमन कह लीजिए, मैंने उसको कहा कि अब हम लोग खाना खाएंगे, पार्टी करेंगे।
अच्छा।
हमारे घर में ना हम लोगों ने एक नियम बनाया कि पास होने की पार्टी है, मतलब कोई रैंक डिस्कस नहीं होगी, <laughs> चाहे तुम लास्ट आओ चाहे तुम फर्स्ट आओ, ना फर्स्ट के लिए शाबाशी मिलेगी और ना लास्ट के लिए तुम्हें कुछ कहा जाएगा, ठीक है ना।
अच्छा। <laughs> हाँ। हम्म।
तो हमने, मैं बड़ा पॉपुलर हूँ अपने घर के बच्चों में, क्योंकि मैंने ये कहा हुआ है कि ये चूहा दौड़ में ना रैट रेस में नहीं दौड़ना है, रैंक्स आगे पीछे, नॉलेज के लिए पढ़ो। तो कल उसने कहा कि अच्छा बताइए 20 साल में आपको क्या लगता है कि 20 साल में आपको कोई बात पता होनी चाहिए थी और आपको नहीं पता थी, तो वो मुझे बताइए।
बहुत बड़ी बात। हम्म।
तो मैंने उससे कहा कि Gita, it did not happen in my life when I was 20 year old. और थोड़ा थोड़ा पढ़ो, वो चीज़ें खुलती चली जाएंगी। जब आप अपने जीवन को समझ जाते हो ना तो कमाल हो जाता है।
हम्म।
तब मुझे समझ में आया कि गीत आखिर क्यों यरवदा जेल में विनोबा भावे गीता का 18 दिन उपदेश कर रहे थे, आखिर क्यों इतना व्यस्त रहने के बावजूद गांधी जी कहते हैं कि मैं ए, ब्रश करता था तो एक श्लोक लिख लेता था और उसको करता रहता था और याद करता रहता था।
हम्म।
क्या वजह थी कि तिलक इतने व्यस्त होने के बावजूद उन्होंने गीता का भाष्य लिखा, गांधी ने गीता का भाष्य लिखा, विनोबा ने गीता के दो भाष्य लिखे, क्यों? क्योंकि अगर आप हिंदुस्तान की धरती पे पैदा हुए हैं, बल्कि इस पूरी धरती पे पैदा हुए हैं, हम लोग बड़े प्रिविलेज्ड हैं कि गीता की धरती है, और आपने गीता जैसे अनुपम ग्रंथ को नहीं जाना तो आपने बहुत कुछ मिस कर दिया है। तो मेरे तो जीवन का आधार जो मुझे आ, हर सवाल का जवाब ज़िंदगी का देती है तो वो गीता है। और मुझे लगता है उसी वजह से आ, मुझे कोई कन्फ्यूज़न कभी नहीं रहा, कोई रिग्रेट्स नहीं लाइफ में। जब मैं जर्नलिज्म छोड़ रहा था तो कुछ मेरे दोस्तों ने कहा था कि बॉस you will regret.
मैं आपसे पूछने वाला था कि कुछ रिग्रेट तो नहीं है आपके पास?
<laughs> मेरे दोस्तों ने कहा कि boss you will regret, what are you doing.
आपने पहले ही उसका उसका जवाब दे दिया। अच्छा।
तो मुझे कोई रिग्रेट नहीं है जर्नलिज्म छोड़ने का, और बल्कि ज़िंदगी में किए किसी काम का कोई रिग्रेट नहीं है। तो रिग्रेट फ्री लाइफ होना है ना, वो गीता का कमाल है कि आप जो भी फैसला करते हैं वो फैसला अगर वहाँ से आ रहा होता है, जब आप मैं क्या कर रहा हूँ उसमें बहुत मज़ा है और उससे क्या निकल के आने वाला है इसमें कोई बहुत ज़्यादा आपकी आसक्ति नहीं है, तो your life become so beautiful, so beautiful.
हम्म। क्या बात।
तो वो बड़ा कमाल हो जाता है।
कोई एक श्लोक जो आपको विशेष ऊर्जा देता हो <clears throat> भगवत गीता का?
हाँ, मेरा ख्याल देखिए 700 के 700 श्लोक बड़े कमाल है और अलग अलग चीज़ अलग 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 वक्त पे आ, वो सबसे इम्पोर्टेंट श्लोक होते हैं।
हम्म।
<clears throat> लेकिन जैसे अभी हम कह रहे थे कि पहले से आखिरी श्लोक तक, तो जो आखिरी श्लोक है गीता का, वो मुझे लगता है कि वो जिसने कुछ भी गीता में नहीं पढ़ा, वो अगर उस श्लोक का मतलब समझ ले और उस श्लोक को पढ़ ले तो मुझे लगता है सारी उसको चीज़ें मिल जाती हैं। जो आप आ, कि यत्र योगेश्वरो कृष्णा यत्र पार्थो धनंजय तत्र श्री विजयोर भूतिर ध्रुव नीतिर मतर मामा, जो संजय ने कहा है, तो वो ऐसा श्लोक है कि जहां पर धनुर्धर कृष्ण यानी घोर कर्म करने वाला व्यक्ति हो और उसको उसके ऊपर संबल ईश्वर का हो, गीता का हो, यानी योगेश्वर कृष्ण हो,
विजय भूतिर्ध्रुव नीति मति मति हम्म। हम्म। हम्म।
तो वहां पर ये चार चीजें जिसमें सक्सेस भी है, अपरंपार बल भी है, जिसमें कीर्ति भी है, नीति भी है, सारी चीजें, वो सारी चीजें अपने आप पीछे चल के आती हैं, इनके पीछे भागना नहीं पड़ता है।
हम्म।
और दूसरा जो आप कह रहे थे कि योग क्षेम वहां में, कि तू अपने लिए रिसोर्सेज को इकट्ठा करने, जमा करने और उनकी रक्षा में बाकी टाइम लगाने में ये वेस्ट मत कर, ये दोनों मेरे काम है, भगवान कहते हैं तू तू मेरा काम कर।
बिल्कुल। और जब मेरा कभी कोई काम नहीं होता ना, तो मैं अकेले बैठ के लड़ता हूँ भगवान से कि भैया तुमने कहा कह तो दिया और नौकरियां छुड़वा दी, तुमने इतना अप एंड डाउन दिखा दिए, अब योगक्षेम क्यों नहीं वहन कर रहे?
जी। हाँ। जी। हाँ। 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 हाँ।
तो वो काम तुरंत हो जाता यदि मैं दिल से रहूं, दिल से लड़ूं।
जी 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 जी।
रोते हैं कभी कभी आप? कभी मन में आता है ऐसा कुछ?
हाँ, ये बड़ी अजीब सी आ, बल्कि हंसने वाली बात है कि मैं अपने आप को अपने परिवार के सामने, और बड़े बड़े आप डिसीजंस लेते हैं, बड़ी स्टोरीज करते हैं, डेयरिंग काम करते हैं, पर आपके अंदर एक बच्चा रहता है और आप रो देते हैं।
हम्म।
मैं तो पचासों बार रो पड़ा, और कब हमारे आ, पहला रिजल्ट आया मैं रो पड़ा, अन्ना अरेस्ट हुए तो मैं रो पड़ा, जब दूसरी बार रिजल्ट आया मैं रो पड़ा, जब अरविंद जी ने दूसरी बार, मुझे याद है पटेल नगर ऑफिस में लोगों को एड्रेस किया और जब उन्होंने चींटी की कविता पढ़ी मैं रो पड़ा, मैं रो पड़ा।
हाँ। हम्म। क्या बात है।
अभी हम चुनाव जीत रहे थे, मैं टीवी पे बैठा हुआ था और मनीष जी ऐसा लगा कि शायद हार जाएंगे, मैं रो पड़ा, और जब वो जीत पड़े तो मैं ऑन एयर रो पड़ा।
ओ।
तो मुझे लगता है कि बहुत ऐसे मौके आए और मुझे लगता है कि पहली शर्त है एक कंप्लीट आदमी होने की, एक पूरा आदमी होने की, कि आपका दिल जो है वो हमेशा ऐसे ही भरा रहना पड़े कि जरा में आपको रोमांच हो और जरा में आप रो पड़े, है ना।
<laughs> हम्म। क्या बात।
संवेदना ही है जो मुझे चलाती है कम से कम। तो इसी वजह से वही आदमी आता है। अगर आप निरपेक्ष ऐसे हो जाएंगे ना, आपके अंदर संवेदना खत्म हो जाएगी, तो फिर आपको कोई बड़े फैसले करने की ज़रूरत नहीं है, कोई डेयरिंग काम करने की ज़रूरत नहीं है, आप सब चीज़ें कैलकुलेट करेंगे।
रोबोट हो जाएंगे हम। हम्म। हम्म।
ये सारी चीज़ें मैंने किसी और को दे रखी हैं, वो ऊपर वाला <laughs> देखता है।
क्या बात,
और मैं खूब रोता हूँ, बहुत खुश भी होता हूँ, कभी खुशी से रोता हूँ, कभी दुख से रोता हूँ। तो कई ऐसे मौके आए, मैंने कुछ बताया आपको।
क्या बात है। तो इस किताब के बारे में बताइए, कैपिटल कंटेस्ट, जो how AAP and Kejriwal won Delhi, Deepak Bajpai and Siddharth Pandey.
<laughs> ये बड़ी मज़ेदार किताब है।
हम्म।
ये आ, सिद्धार्थ पांडे मेरे बहुत करीबी दोस्त हैं। एनडीटीवी में मैं और सिद्धार्थ आ, दोनों स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम में थे और आ, हमने साथ में काम किया।
हम्म।
और मुझे लगता है कि ज़िंदगी में जिन बहुत बेहतरीन लोगों को मैं जानता हूँ, शानदार इंसानों को मैं जानता हूँ, उसमें सिद्धार्थ हैं।
हम्म। हम्म।
जब एक किताब मुझे लिखनी थी, मैंने सिद्धार्थ से कहा कि एक समस्या है कि ये जब किताब मैं लिखूंगा तो मैं वॉलंटियर ना बन जाऊं, एक जर्नलिस्ट छड़ी लेके वहां पे खड़ा रहे,
हम्म। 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 क्या बात,
है ना, इसलिए तुम्हारा होना बहुत जरूरी है।
साक्ष्य की तरह रिकॉर्ड करें।
हाँ बिल्कुल, जरा भी मैं भटकूं, जब भी तुमको लगे कि कोई अकाउंट क्रेडिबल नहीं है या मैं लॉप साइडेड एक अकाउंट दे रहा हूं, तो तुमको वहां रहना है, और ताकि इस किताब की, इस अकाउंट की क्रेडिबिलिटी हो, लोग इसको एक विश्वसनीय किताब माने।
हम्म। क्या बात है।
तो इसलिए सिद्धार्थ को मैं लेके आया और वो जरा भी इसमें रियायत नहीं <laughs> देते हैं, तो मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं।
हम्म। हम्म।
ये मैंने आपको बताया कि जब मैंने नौकरी छोड़ी तो मुझसे आ, मेरे बॉस ने पूछा, मेरे एडिटर ने पूछा और और तमाम लोगों ने पूछा आ, कि आ, क्यों छोड़ रहे हो तुम?
हम्म। हम्म।
तो मेरे पास एक्चुअली कोई जवाब था नहीं इस तरह का। तो अपने एडिटर को तो मैंने कन्फेस किया, जहांगीर पोचा साहब को, कि भाई मुझे तो मोहब्बत हो गई है आम आदमी पार्टी से, मैं क्या करूं। लेकिन मैंने लोगों से कहा कि मैं किताब लिखने जा रहा हूँ, I write a book on hundred days of people's government. ये सरकार बनेगी और सौ दिन कैसे काम करेगी, लोगों की जो एस्पिरेशंस हैं, जिस तरह की व्यवस्था परिवर्तन की बात हो रही है। और शालीन भाई क्या कमाल कमाल चीजें देखी हमने। यानी एक सरकार जनता दरबार करती है और आपको ध्यान है वो, आपने देखा है, मतलब ना <laughs> आप ये देखिए कि नायक फिल्म जो कि तमाम चीजों को ड्रामेटाइज कर रही थी, मतलब आप जब तब जब हम फीचर फिल्म बना रहे होते तब हमारे पास एक खुला कन्वास होता है, मतलब उसके चारों तरफ कोई बाउंड्रीज नहीं होती हैं जिनके अंदर रह के हमें कुछ बनाना है, हम कुछ भी कर सकते हैं।
<laughs> मैं देखा भी है। <laughs> हम्म। हाँ। हाँ। हम्म।
वहां पर भी वो लोग नहीं सोच पाए जनता दरबार क्या था, रोमांच हो गया, हजारों हजारों लोग।
हम्म। <laughs>
तो पीपल्स गवर्नमेंट के ऊपर किताब करने का मन था, लेकिन वो हंड्रेड डेज कंप्लीट होने से पहले आ, वो आपको पता है कि उनचास दिन वो सरकार चली।
हम्म।
तो ये था कि एक किताब करनी है, मेरे दिल के बहुत करीब थी।
हम्म।
तो ये किताब
हम्म।
हम लोगों ने, हम सोच ही रहे थे, फिर रूपा ने संपर्क किया कि ये किताब करनी है, और हमारे एक दोस्त हैं अरुणोदय, वो उन्होंने मुझे कहा कि आपको किताब करनी चाहिए रूपा के लिए ये, और मैं सोच ही रहा था। तो इस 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 आपको इस किताब करने का मज़ा आप महसूस कर सकते हैं। मुझे लगा कि 1983 वर्ल्ड कप जब हुआ था और हमने वेस्ट इंडीज़ को हराया था, तो उसके टीम मेंबर होने पर जो खुशी हुई होगी ना, जो रोमांच हुआ होगा, जो पागलपन होगा, जो मैडनेस होगी, क्रेजी, वो इस किताब के अंदर वो खुशी मैंने एक्सप्रेस करने की कोशिश की, उसको बताने की कोशिश की है कि कैसे थोड़े से छोटे से लोग जिनके पास रिसोर्सेज नहीं है और वो दुनिया की सो कॉल्ड सबसे बड़ी पार्टी, बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज, सारी चीज़ें और पता नहीं what not, Chanakya and all that, सब कुछ मास्टर स्ट्रोक्स, और हम बिना किसी, मतलब हमारे पास ना कोई क्राफ्ट था ना कोई, हमारे पास सच्चाई के अलावा था क्या।
जो रोमांच हुआ होगा, हम्म।
तो ये एक एसिड टेस्ट था हिंदुस्तान की डेमोक्रेसी का कि क्या तमाम तकनीक के बाद, तमाम इन आरोपों के बाद कि कि अब ये चुनाव तो पैसे का चुनाव हो गया है, अब ये चुनाव तो बाहुबलियों का चुनाव हो गया है, अब तो ये चुनाव मैनेजमेंट करने वालों का चुनाव है, इन सारी बातों के बावजूद क्या हिंदुस्तान में डेमोक्रेसी जिंदा है?
हम्म।
क्या अभी भी लोग अपने मन से वोट करते हैं? क्या अगर लोगों के मुद्दों की राजनीति की जाए, कोई फॉर्मूला राजनीति ना की जाए, इसके बावजूद भी क्या आप चुनाव जीत सकते हैं? ये इसका टेस्ट था। तो बड़ा मजा, और चूंकि मैं इन सारी स्ट्रेटजीज में इन्वॉल्व था किसी ना किसी स्तर पे, तो हमें रोज पता लगता था कि भाई आज भारतीय जनता पार्टी ने मास्टर स्ट्रोक कर दिया, किरण बेदी जी उनकी चीफ मिनिस्ट्रियल कैंडिडेट होंगी। हम लोग सोचे थे कि क्या होगा, किसी को कोई अंदाजा नहीं था। तो क्या हुआ उस दिन, ये उसके बारे में बात करती है।
हम्म।
ये बात करती है कि जब आम आदमी पार्टी बनने वाली थी और ये लग रहा था कि अन्ना क्या सोच रहे हैं, हम लोग क्या सोच रहे हैं, तो पत्रकार पुण्य प्रसून वाजपेयी, उनसे मुलाकात होती है अन्ना की और बात होती, उसका उसमें हवाला है।
हम्म।
हम लोगों की ज़िंदगी रोमांच से भरी रही है। एक्चुअली आम आदमी पार्टी के लोग कभी बूढ़े नहीं होंगे, वो एक ना एक मोमेंट में फ्रोजन है। उनकी ज़िंदगी में इतना रोमांच है जितना किसी सॉकर के मैच में नहीं हो सकता, जो किसी फुटबॉल मैच में नहीं हो सकता, जो किसी वॉर फ्रंट पे नहीं हो सकता, वो रोमांच हमारे जीवन में हुआ है।
हाँ।
आम आदमी क्या कर सकता है? अगर वो एवरेस्ट पे चढ़ सकता है, अगर वो चांद पे जा सकता है, तो वो ये तथाकथित चाणक्यों को एक नहीं तीन तीन बार पटक भी सकता है। तो ये जो जादू हुआ है, और हमारी सरकार कैसे, आम आदमी पार्टी की सरकार ने कैसे पूरे देश में ये मैसेज भेज दिया, जिससे आज बड़ी बड़ी पार्टियां, बड़े बड़े पॉलिटिशियंस, बड़े बड़े धन्ना से डरते हैं कि अब राजनीति बदलेगी और लोगों के विषयों पर राजनीति होगी, एडुकेशन के विषयों पर राजनीति।
हम्म।
मैं 20 साल जर्नलिस्ट रहा हूं शालीन भाई, मैंने कभी नहीं देखा किसी मुख्यमंत्री का इतना साहस जिसने कहा हो कि अगर आपको लगे मैंने काम किया तो वोट देना, वरना वोट मत देना।
हम्म।
मैंने वाई एस आर राजशेखर रेड्डी को भी देखा, मैंने बहुत पॉपुलर चीफ मिनिस्टर हुआ करते थे।
हम्म।
मैंने और लोगों को देखा तीन तीन चार चार टर्म जो मुख्यमंत्री रहे।
हम्म।
मैं बंगाल गया, लेफ्ट की वहाँ चालीस वर्ष सरकार रही, लेकिन इतना साहस किसी भी मुख्यमंत्री का मैंने नहीं देखा जो ये कहे कि अगर आपको लगे कि मैंने जो वायदे किए थे, मैंने काम किए थे, अगर वो नहीं पूरे किए तो मुझे वोट मत देना। हर बार जब चुनाव आता है तो एक मुख्यमंत्री को, एक प्रधानमंत्री को एक मुद्दा इन्वेंट करना पड़ता है कि इस बार हम किस मुद्दे पर चुनाव लड़ेंगे। तो ये हम लोगों ने, अरविंद केजरीवाल जी ने, मनीष सिसोदिया जी ने, सत्येंद्र जैन जी ने, इन लोगों ने और हमारी सारी सरकार ने, हमारी सारी पार्टी ने ये पूरे देश में एक मैसेज भेजा है कि लोगों के मुद्दों पर चुनाव होगा और काम के ऊपर चुनाव जीते जा सकते हैं।
हम्म। हम्म।
इससे बड़ी घबराहट है, इससे बड़ी घबराहट है बड़ी पार्टियों में, बड़े नेताओं में। उनको लगता है अगर ये हो गया।
हम्म।
शालीन भाई, आप इस पे कितना विश्वास करेंगे? आप सरकार के भीतर काम करते हैं, पर मैं नहीं मानता कि आप सरकार के बारे में कुछ जानते हैं जैसे इस देश में सरकारें चलती हैं। इस देश में सरकारें ऐसे चलती हैं, अब आप एक सरकार में काम करते हैं, आप दिन भर भूत बन के काम करते हैं, लेकिन सरकारें ऐसे नहीं चलती हैं। मुख्यमंत्री, यूजली मुख्यमंत्री को कुछ भी डे टू डे गवर्नेंस का बहुत पता नहीं होता है।
अच्छा।
वो अपना मैंडेट अपने अफसरों को बता देता है कि बॉस ये मैंडेट है, कोई फ्रेश आइडिया है डिस्कस कर लो, बाकी फायर फाइटिंग करो and don't come to me for governance, day to day governance, new ideas, इस पे नहीं बात करनी है।
हम्म।
बाकी सरकार बाबू चलाते हैं, हम पॉलिटिकल काम करते हैं एज अ चीफ मिनिस्टर। वो यहाँ प्रचार करेंगे, वहां प्रचार करेंगे, अपना पॉलिटिकल एजेंडा ले जाएंगे, लेकिन जिस तरह की गवर्नेंस आम आदमी पार्टी करती है कि हम फरिश्ते स्कीम लाएंगे, उसमें ये हो जाएगा और ऐसे कर देंगे, एक्सीडेंट होगा तो सारा खर्चा सरकार उठा पाएगी, ये पॉसिबल है?
हम्म।
हाँ पॉसिबल है। अच्छा तो अगर हम पानी फ्री कर देंगे तो जल बोर्ड डूब जाएगा, पहले से घाटे में नहीं डूबेगा, हम इसको कर सकते हैं। अच्छा अगर हम बिजली को फ्री कर देंगे तो क्या हम बैंकरप्ट हो जाएंगे, हम ख़त्म हो जाएंगे? नहीं ख़त्म होंगे, ये वाइबल है, किया जा सकता है, इसके बाद भी हम डेफिसिट में नहीं जाएंगे।
इन सब चीजों में किसी सरकार में कोई चर्चा नहीं होती है, पूरे देश में नहीं होती है, कोई मुख्यमंत्री नहीं करता है, ये केवल आम आदमी पार्टी सरकार करती है दिल्ली में।
अच्छा। उनकी प्रायोरिटीज डिफरेंट है।
हाँ हाँ बिल्कुल।
हम्म।
आप उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ जी को देखिए, वो एक वो एक इलेक्शन से दूसरे इलेक्शन तक बेचारे पूरे देश में चुनाव के लिए जा रहे हैं, वो स्टार प्रचारक हैं भारतीय जनता पार्टी के। उन्हें पता नहीं होता है, जब एक अस्पताल में अड़सठ बच्चे ऑक्सीजन की कमी से मर जाते हैं तो उन्हें फोन जाता है कि सर वो इसी तरह से हो गया है और गलती किसी की नहीं है।
हम्म।
फिर वो तीसरे दिन चौथे दिन कोई बयान देंगे या कुछ करेंगे या कोई कार्रवाई करेंगे, मतलब।
तो मीडिया मैनेजमेंट से चलता है सब।
लेकिन हाँ, कुल मिला के आपने हेडलाइंस मैनेज करनी है, फायर फाइट करना है और सीएम के पास तो बहुत देर में जाना है।
हम्म।
लेकिन यहां एक उल्टी किस्म की सरकार चल रही है जिसका आप हिस्सा है, हम हिस्सा है। तो ये एक्चुअली ये व्यवस्था परिवर्तन हो रहा है जिसके लिए हम घर से निकले थे।
और यहाँ हमारे ग्रुप्स पर सीएम उसमें देखते हैं कि कोई अधिकारी कोई शिकायत कर रहा है, उसका सॉल्यूशन हुआ कि नहीं हुआ।
हाँ
जैसे मोहल्ला क्लिनिक के ग्रुप की मैं बात कर रहा हूँ, तो उसमें यदि कोई भी शिकायत है और यदि वो नहीं सॉल्व हो रही है तो हमें डर लगता है कि वो सीएम साहब पढ़ लेंगे तो क्या हो जाएगा।
हाँ हाँ,
हर डेली की मॉनिटरिंग में और वो करते
और वो रिएक्ट करते हैं, वो रिएक्ट करते हैं, वो सॉल्यूशंस के बारे में बात करते हैं, अकाउंटेबिलिटी फिक्स करते हैं, एसओपीज को देखते हैं। कभी कभी मैं सोचता हूँ, जैसे मैंने काफ़ी करीब काम किया अरविंद जी के, मैं सोचता हूँ कि इनके पास कितने घंटे हैं, मेरे पास चौबीस हैं, मेरे जैसे शायद 200 डिपार्टमेंट वो देख रहे हैं, एक डिपार्टमेंट मैं देख रहा हूँ, तो वो बार बार एक छोटी से छोटी चीज के लिए आपके पास आते हैं, ये हुआ, ये हो गया, इसमें क्या गड़बड़ हुई, ये सिस्टम काम नहीं कर रहा है।
हम्म।
वो इतने सारे लोगों के पास जा रहे होते हैं, वो आपके मैसेज का जवाब रात को तीन बजे, साढ़े तीन बजे, आपको पौने छः बजे कॉल कर सकते हैं, पौने सात बजे।
बिल्कुल
तो आपको पता नहीं होता कि इस आदमी के पास कितने घंटे हैं दिन में।
सही में
लेकिन मैं आपको बहुत आ, मैंने देखा है पत्रकार के तौर पे तमाम सारे मुख्यमंत्रियों से के साथ मुलाकात की, उनका काम करीबी से देखा, कोई मुख्यमंत्री इस तरह से काम नहीं करता है।
पेन ही नहीं लेता।
ना ना ना, कोई मुख्यमंत्री इस तरह से काम नहीं करता। हरियाणा के एक मुख्यमंत्री के साथ जैसे हम लोग करते थे a day with the chief minister, तो हमें पता लगता कि भी मुख्यमंत्री सुबह उठा, इसके बाद वो गया, उसने बैडमिंटन खेला, उसने टेनिस खेला या गोल्फ खेला या जो भी वो करता है वो करा, और इसके बाद आया और फिर ब्रेकफास्ट लिया, फिर एक जनता दरबार है उसमें बैठा, कोई सीरियसनेस नहीं है।
अच्छा। हम्म।
जैसे हमने एक पीजीएमएस सिस्टम बनाया है,
जहाँ हर कंप्लेन का रेजोल्यूशन इंश्योर करने के लिए टीम है, लोग हैं, जवाबदेही तय है।
हाँ, और, और नहीं होगा, हाँ नहीं होगा तो मुख्यमंत्री आखिरी व्यक्ति है उसमें, उस चेन में, तो वो नहीं है।
हम्म। हम्म।
एक जनता दरबार हो गया, दरख्वास्तें इकट्ठी हो गई, कहीं गई नहीं गई, कुछ हुआ,
और जनता दरबार में भी कोई कस्टोडियन नहीं है कि कोई रोक सकता है आपको सीएम से मिलने के लिए, कोई नहीं रोक सकता।
हाँ नहीं, हाँ। और आपने देखा होगा, आप तीन तीन यूपी में हमारे तीन तीन गनर्स के साथ एक एक आदमी बैठता है। ये त्रिवेंद्र सिंह रावत सरकार कल गई है, इन्होंने कैसे एक टीचर को धमकाया वहां पे, तो आप देखते हैं पूरे दिन में अगर आप देखते हैं गवर्नेंस को आदमी क्या दे रहा है, क्या समय दे रहा है, ये इस डेमोक्रेसी का सबसे बड़ा फ्लॉ है।
सही बात है,
आप गवर्न करने के लिए लोगों को चुन के भेजते हैं और वो लोग गवर्नेंस के अलावा सारे काम करते हैं आपके एक्सपेंस पे।
कितना बड़ा चीटिंग है।
तो ये एक बहुत बड़ा फ्लॉ है। आम आदमी पार्टी की सरकार ने दिल्ली में इसको भर के दिखाया है कि आपकी सरकार आपके लिए काम कर सकती है। और ये मुश्किल ये है दूसरे लोगों के लिए, शुरू में वो ये कह रहे थे कि ये सब काम वाम करने से कुछ नहीं होता है, ये फ्लूक है, ये खत्म हो जाएंगे। अब लोगों को लग रहा है काम पर आप लोगों को वोट करते हुए देख रहे हैं। ये घबराहट है कि अगर ये हमें करना पड़ा तो फिर हम पॉलिटिक्स में रहेंगे क्यों।
सही बात।
जी
तो इस पूरी किताब के की जर्नी के समय कोई ऐसा वाकया, कुछ ऐसा इंसिडेंट हो जो आप सुनाना चाहें, बताना चाहें?
हाँ, बड़ी मजेदार बात हो रही थी। आ, हम लोग जब ये चुनाव लड़ रहे थे तो मैंने इसमें आप देखेंगे तो एक आ, आ, मैंने इसको चेस के गेम में, चूंकि चेस में मेरी दिलचस्पी रहती है, तो मैंने आ, जो गेम ऑफ द सेंचुरी था उससे उठा के मैंने दिया कि कैसे तेरह साल के का एक लड़का आता है, वो एक ग्रैंड मास्टर को वो हराता है।
हम्म हम्म
तो सारे वो जब बाजी लगी हुई थी तो लगभग फोरगोन कंक्लूजन था कि इस लड़के को हारना है।
हम्म
और वो लड़का आता है,
हम्म
ऐसे जैकेट डाली हुई है, कैजुअली थर्टीन ईयर ओल्ड आके ग्रैंड मास्टर के सामने बैठता है और अपना गेम चालू करता है।
हम्म हम्म
तो लोग उसको देख रहे होते हैं और वो अपनी क्वीन सेक्रीफाइस करता है।
हम्म
और क्वीन सेक्रीफाइस करने के बाद लोगों को लगता है तो गेम गया। फिर उसके ट्रैप में आके वो ग्रैंड मास्टर <laughs> ऐसे फंसता है कि उसको अपनी जिंदगी की सबसे ह्यूमिलिएटिंग डिफीट का सामना करना पड़ता है। और लोगों लोग ये भी कहते हैं कि लोगों ने सोने के सिक्के उछाले उस पर कि क्या कमाल खेल हुआ। और जब चेस का खेल खत्म होता है ना, तो उसमें जो बा, जो बाजी होती है उसकी एक एक चाल, एक एक मूव ना वो रिकॉर्ड किया जाता है। वो खिलाड़ी की जो शीट होती है वो आज कितने मिलियन डॉलर की होगी जो उसने आ, वो किया। ऐसे ही इस चुनाव में इतने बड़े बड़े जो चाणक्य थे उनको अरविंद केजरीवाल की सिंपल स्ट्रैटेजी में वो कैसे फंसे,
हम्म
क्योंकि ये वो क्या चाल चलने वाले हैं, वो क्या उनका मूव होगा, ये कभी समझ ही नहीं सकते।
हम्म
ऐसे ही एक बात है कि हम इस चुनाव में क्या नैरेटिव होगा हमारा, इस पे चर्चा हो रही है। इस चर्चा में ये चर्चा हुई कि हम गवर्नेंस सुपरमैन के तौर पे अरविंद केजरीवाल का चर्चा करें।
कि कैसे वो एक गवर्नेंस सुपरमैन है।
हम्म।
जो जो चीजें, इतना सिंपल दिखने वाला व्यक्ति जो लगता है हमारा बॉय नेक्स्ट डोर है, हमारे घर का व्यक्ति है, लेकिन जब वो गवर्नेंस करता है तो कैसे सुपरमैन बन जाता है वो, जैसे उसके बीस हाथ हैं। हेल्थ में जो वो कर रहा है पूरी दुनिया में चर्चा हो रही है, पानी पे जो कर रहा है पूरी दुनिया में चर्चा हो रही है, बिजली पे जो कर रहा है पूरी दुनिया में चर्चा हो रही है। कल तक जो लोग कहते थे तो पॉसिबल नहीं है, अब आपने देखा होगा अभी कल पंजाब सरकार ने कह दिया कि जी महिलाओं के लिए मुफ्त बस यात्रा कर दी।
हम्म।
पहले कहते थे वो ये फ्री भी गवर्नमेंट है, अब उनको समझ में आया कि लोगों का पैसा लोगों तक देना, वो लोगों को एम्पावर करना, वो कितना इंपॉर्टेंट है, वो कैसे इकोनॉमी को फ्यूल करता है, और ये स्मार्ट इकोनॉमी है।
हम्म।
तो अरविंद केजरीवाल ने दिखाया कि स्मार्ट इकोनॉमी क्या है। आज कोरोना के बाद भी आप करीब सत्तर हजार करोड़ रुपए का बजट लेके आ रहे हैं।
हम्म।
तो ये स्मार्ट इकोनॉमी लोगों को समझ में आई कि बॉस ये वहां कुछ जादू हो रहा है,
ये भविष्य है देश का।
ये देश का भविष्य है। तो वो सारी चीजें इसमें हैं। सत्येंद्र जैन का आइडिया, हम लोग बैठे हुए थे और उस बीच में <clears throat> सत्येंद्र जैन ही आइडिया लेके आए थे कि हम बिजली फ्री कर सकते हैं, दो सौ यूनिट तक बिजली हम फ्री कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं? क्या हमें चुनाव के पहले कर देना चाहिए या इसी मुद्दे पर चुनाव लड़ना चाहिए? तो ये एक मास्टर स्ट्रोक था। हम लोगों ने कैलकुलेट किया कि लोग इसका फील ले पाएंगे। सत्येंद्र जैन का ये आइडिया था। उन्होंने कहा कि लोग, लोगों के पास, इतने लाख लोगों के पास जीरो बिल आ जाएगा और वो विश्वास करेंगे कि हमारे पैसे से हमारी सरकार हमें मुफ्त बिजली दे सकती है। और वो हुआ, और मुझे लगता है वो गेम चेंजर था। तो आपको याद होगा कि भारतीय जनता पार्टी जो हमारी बड़ी आलोचना करती रही, अंत में जब उनका मुखपत्र आया तो ना तो वो ये कह सके ना वो वो कह सके, ना तो वो ये कह सके कि हम ये सारा बंद कर देंगे। तो दे वर कंप्लीटली क्लूलेस।
असमंजस।
हाँ, मतलब अमित शाह जी को खुद गली गली जाके पर्चे बांटने पड़े, उन्होंने पूरी ताकत लगा दी और नतीजे में जरा भी फर्क नहीं आया।
हम्म।
तो वो एकदम क्लूलेस थे, उनको पता नहीं था क्या करना है। उन्होंने जब जब हमारा मॉडल चैलेंज करने की कोशिश की, हमारा ट्रैप क्या था, हमारी कोशिश केवल ये थी कि किसी भी तरह हम इस चुनाव को काम की पिच पर रख लें, बस। और BJP, how BJP walked into the trap. उन्होंने कहा कि इन्होंने तो कोई कैमरे नहीं लगाए, हमने खुद दिखा दिया कि जहां वो चुनाव प्रचार कर रहे हैं वो सारे हमारे सीसीटीवी में कवर हो रहा है।
<laughs> वो हमारे कैमरे में कवर हो रहा है। हम्म।
उन्होंने कहा जी इन्होंने तो स्कूल कचरा कर रखे हैं। हमने दिखाया कि हम <laughs> कि ये जो स्कूल लेके आए आठ एक हजार स्कूलों में, वो भी वो थे जो बंद हैं। हमने उनको चैलेंज किया आप अपने स्कूल दे दीजिए। इसी इसी तरह उन्होंने हमारे मोहल्ला क्लिनिक्स को चैलेंज किया। तो कुल मिला के वो काम की पिच पर आ गए। बहुत देर में उन्होंने रियलाइज किया कि काम के मुद्दे पर जितनी चर्चा होगी अरविंद केजरीवाल का कद उतना ही बड़ा होता जाएगा।
हम्म।
और इसके बाद वो वापस कम्युनल एजेंडे पे चुनाव ले गए। उन्होंने बहुत कोशिश की और ये दिल्ली के वोटर का और देश के लोकतंत्र का इम्तिहान था कि क्या काम का मुद्दा कम्युनल लाइंस पे लड़े जा रहे चुनाव में के सामने हार जाएगा, क्या लोग गलत डिसीजन करेंगे, इन्फ्लुएंस होएंगे, क्या बीजेपी इसमें कामयाब होगी। और ये बीजेपी की हार नहीं थी, ये उन सारे लोगों की हार है, फॉर्मूला पॉलिटिक्स की हार है, जिनको लगता है कि हम किसी फॉर्मूले से, किसी शिगुफे से आ, कोई फाल्स नैरेटिव क्रिएट करके लोगों को बेवकूफ़ बना के पंद्रह दिन में चुनाव चुरा ले जाएंगे। तो अरविंद केजरीवाल जी ने ये समझाया है इस देश के पॉलिटिशियंस को कि अब पंद्रह दिन का चुनाव लड़ने की सुविधा समाप्त हो चुकी है, आप पांच साल का चुनाव लड़िए, हमें पांच साल घेरिए हमारे काम के ऊपर, सरकार को पांच साल घेरिए सरकार के काम के ऊपर, और फिर चुनाव लड़िए।
बिल्कुल।
तो पंद्रह दिन के चुनाव का जो होता था ना कि किसी को भी टिकट दे दो, पंद्रह दिन में चुनाव करो और वो खत्म कर दो, तो वो कैसे हारे उसकी मुकम्मल कहानी इस किताब में।
हवा बना दी और खत्म हो गया। बहुत बढ़िया।
जी।
मुझे उम्मीद है इस इंटरव्यू को सुनने के बाद हर आदमी इसको ज़रूर पढ़ेगा। हम्म, मुझे याद है कि फरिश्ते दिल्ली की स्कीम का आपने एक दिन कॉल करके पूछा था कि ये कैसे ईजाद हुई, और मैंने आपको अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बताया था कि कैसे मेरे चाचा के घर पे मैं था और ये स्कीम पूरा वहाँ से बनी।
हाँ, देखिए ये इस पार्टी की खास बात है।
हम्म।
<clears throat> मुझे ये इससे याद आता है, मैंने आपको फ़ोन करके पूछा कि भाई फरिश्ते स्कीम की शुरुआत कैसे हुई।
हम्म।
वो आपके एक निजी अनुभव से शुरुआत होती है और आपको लगता है कि ये चीज़ होनी चाहिए और हम आप इस सजेशन को आगे बढ़ाते हैं, और बाद में इतनी बड़ी इतनी ताकतवर स्कीम निकल के आती है जो पूरे देश के मानस पे फर्क डालती है।
हम्म। हम्म।
सड़क पे तड़पता हुआ कोई आदमी जिसको हम गोल्डन आवर्स कहते हैं, उसको बचाना, ये पूरे देश में एक नई तरह की चीज शुरू हुई।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो आपके आइडिया से शुरू हुई।
हाँ।
मुझे याद है हम मैनिफेस्टो बना रहे थे तो मैंने एक आइडिया दिया, एक मेरी संस्था है छोटी सी, हमने 2008 में कुछ काम करने के लिए शुरू किया, तो हम लोग कोशिश कर रहे थे कि क्या करें बच्चों के लिए, अलग अलग काम कर रहे थे।
हाँ।
तो एक आइडिया आया कि क्यों ना इतने सारे स्कूलों के ग्राउंड जो खाली रहते हैं इनका इस्तेमाल किया जा सकता है, ये फ्री स्पेसेस है, इनका कैसे इस्तेमाल करें हम बाकी घंटे।
हम्म। हम्म।
और वो आइडिया मैंने दिया और फिर सरकार ने उसको इम्प्लीमेंट किया। तो यानी हमारा आइडिया, छोटी सी चीज, एक वॉलंटियर सोच रहा है, और बाकी पार्टियों में क्या होता है, बाकी पार्टियों में बड़े बड़े प्रोफेशनल्स आते हैं, वो जनता की तरफ देख के ये असेस करते हैं कि जनता शायद क्या सुनना चाहेगी और उसके हिसाब से क्या बनाना चाहिए।
हम्म। हम्म।
ना वो जनता से बात करते हैं, अपनी पढ़ाई लिखाई तजुर्बे के हिसाब से एक डॉक्यूमेंट बना देते हैं।
हम्म।
आम आदमी पार्टी के अस्तित्व में आने के पहले ये एक एक फॉर्मेलिटी बन गया था कि हर पार्टी अपना एक डॉक्यूमेंट लेके आएगी, मैनिफेस्टो, कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं होगी, चुनाव के तीसरे दिन उसको फेंक दीजिए, ना मीडिया उस पर कोई चर्चा करेगा, ना जनता उस पर कोई चर्चा करेगी, ना पार्टी उस पर कोई चर्चा करेगी, और उस आ, कोई इसको लेके सवाल पूछने वाला नहीं है, लोगों से बात करने वाला नहीं है। अब लोगों को लगता है, मुझे बहुत अच्छा लगता है टीवी डिबेट में जब हमारे मैनिफेस्टो लेके लोग बैठते हैं, कहते हैं वो पॉइंट नंबर 69 का क्या हुआ।
<laughs>
याद है आपको? हम लोगों ने एक 70 पॉइंटर बनाया था कि ये 70 चीजें हमें करनी है, तो सारी पार्टियों के प्रवक्ता वो लेके कहते थे कि ये तो ठीक है पर ये उनहत्तर नंबर का क्या हुआ, 69 नंबर का क्या हुआ।
हाँ। हाँ। हम्म।
तो हम बताते थे कि भाई ट्रैकर लगा हुआ है, रोज की हम लोग इसमें असेसमेंट करते हैं।
हाँ।
तो ये एक नए किस्म की राजनीति पैदा हो रही है। छोटे छोटे लोगों की, हमारे जैसे वॉलंटियर्स, छोटे छोटे वॉलंटियर्स की बात सुन के उसको एक स्कीम में लाके करना, ये मेरा ख्याल इसी पार्टी में संभव है।
हम्म। और सिर्फ उसको बनाना नहीं, उसको इम्प्लीमेंट करना, अपने बच्चे की तरह बड़ा करना।
हाँ, बड़ा करना।
हम्म।
जिस जज्बे से ये सरकार काम करती है, मैं आपसे थोड़ी देर पहले मैंने कहा था कि आम आदमी पार्टी के लोग बूढ़े होने वाले नहीं हैं।
हम्म।
इतना एक्साइटमेंट है हमारी लाइफ में, इतना एक्साइटमेंट है, इतनी चीजें हमने होती हुई देखी हैं।
<laughs> हम्म।
मतलब आप सोचिए कि कैसे एडुकेशन एकदम ट्रांसफॉर्म हो गई।
हम्म।
खैर अपना बारहवीं का रिजल्ट आने पे तो मुझे कोई ज्यादा खुशी नहीं हुई थी, ठीक है, अपनी बेटी का होने पे कुछ खुशी हुई थी, लेकिन जब बच्चों का, बारहवीं के बच्चों का, दसवीं के बच्चों का रिजल्ट दिल्ली का आता है, तो जो अब खुशी होती है और एक फीलिंग ऑफ अकम्प्लिशमेंट होती है, वो कमाल है।
हाँ। हम्म। कमाल है।
कूद पड़ते हैं हम लोग कि यार ये हम लोगों ने कुछ कर दिखाया।
हाँ। क्या बात है।
जब मालूम पड़ता है कि <clears throat> कि यूनाइटेड नेशंस के सेक्रेटरी जनरल की तरफ से कोई हमारी तारीफ हो रही है और वो कहते हैं कि ऐसा सिस्टम हमने कहीं देखा नहीं, दलाई लामा कहते हैं कुछ, डॉक्टर कलाम से अगर हमें अप्रिसिएशन मिलता है तो हमें लगता है कि मतलब हम लोग बहुत चैन से मरने वाले हैं, आराम से, है ना।
हम्म। बहुत बहुत बढ़िया।
दस मिनट पहले से हम लोग वेट कर रहे होंगे मरने से पहले, और हमें लगेगा यार सारे काम हो गए, सारा काम अपना कंप्लीट हो गया, हम डीप ब्रीथ लेंगे, आराम से लेटेंगे और कहेंगे कि ये okay I am ready, oh yes, हम कहेंगे हो गया जी, सब कर लिया।
जिली जिंदगी।
तो ये जो फीलिंग, मुझे लगता है कि ये फीलिंग दुनिया में किसी को नसीब नहीं हुई होगी जो एक आम आदमी पार्टी के वॉलंटियर या लीडर या जो लोग हैं उनको होती है।
कि हमने ये हमने किया है, ये चीज हमने की है।
हम्म।
और <clears throat> एकदम ऐसी चीजें जो हो ही नहीं सकती थी, पानी मुफ्त हो ही नहीं सकता था, बिजली मुफ्त हो ही नहीं सकती थी, हम लोग सब बैंकरप्ट हो जाने वाले थे, हम लोग भाग जाने वाले थे, मोहल्ला क्लिनिक्स बन नहीं सकते थे। और अब आप बात कीजिए तो सरकार नेक्स्ट इम्पॉसिबल्स की बात कर रही है क्या? <clears throat> अब ये ये तो पुराने इम्पॉसिबल्स हो गए, अब नेक्स्ट इम्पॉसिबल्स क्या है? यमुना को हम क्लीन कर देंगे, 24 घंटे सबको पानी देंगे।
हम्म।
दिल्ली राजस्थान से बुरी हालत में था पानी की अवेलेबिलिटी के लिए।
हम्म।
मैं आपको एक किस्सा बताता हूं। साहिब सिंह वर्मा जी मुख्यमंत्री हुआ करते थे, मैं इंडियन एक्सप्रेस का रिपोर्टर था, शेखर गुप्ता साहब हमारे एडिटर हुआ करते थे।
अच्छा, कौन से साल की बात है?
बस जिस साल चुनाव हो रहा था, जिस साल मिसेस गांधी पहली, मिसेस दीक्षित, शीला दीक्षित जी पहली बार चीफ मिनिस्टर बनी है, तो ये पहला चुनाव जिसमें जीत के शीला दीक्षित जी आई थी और दिल्ली के मुख्यमंत्री बनी थी, उसका बड़ा एक दिलचस्प किस्सा मैं आपको सुनाता हूँ।
अच्छा, 1998 की बात कर रहे हैं।
जी जी, मैं इंडियन एक्सप्रेस में रिपोर्टर हुआ करता था और दिल्ली में उस वक्त पानी बहुत बड़ी समस्या थी।
अच्छा, हाँ, अच्छा,
पानी की अवेलेबिलिटी राजस्थान के तमाम हिस्सों से खराब रही होगी।
अच्छा,
Those were the days, मतलब आज हम बात करते हैं, उस समय भी बड़ी क्राइसिस थी पानी को लेके। राजस्थान के कुछ हिस्से ऐसे हैं जिनको हम कहते हैं ड्राई, यहाँ उससे ज़्यादा ड्राई एरिया हुआ करता था। साहिब सिंह वर्मा साहब चीफ मिनिस्टर थे और पानी की बहुत समस्या जब बढ़ गई, चुनाव नज़दीक आया हुआ था, तो मुख्यमंत्री ने कहा कि 100 दिन में मैं पानी से जुड़ी सभी समस्याएं खत्म कर दूंगा, किसी को कोई शिकायत नहीं रहेगी।
हम्म। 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 सौ दिन में?
इंडियन एक्सप्रेस में था मैं।
अच्छा,
हम लोगों ने एक कैंपेन शुरू किया, 100 days, 99 days, day reverse counting चालू किया कि चलो हम देख लेते हैं।
reverse counting, अरे भाई
तो जो कंप्लेंट्स आती थी हम उनको चेस करते थे, पता करते थे कि रिजॉल्व हुई नहीं हुई, क्या प्रॉब्लम है एग्जैक्टली।
क्या दौर था मीडिया का। हाँ हाँ
और मैं आपको बता रहा हूं कि इंडियन एक्सप्रेस के इस कैंपेन ने भूचाल ला दिया सरकार के अंदर।
बिल्कुल।
और पहले वाइस चेयरमैन जल बोर्ड के, इसके बाद मुख्यमंत्री खुद वो जाके कंट्रोल रूम में बैठे कि कोई शिकायत आएगी, फिर अंत में मुख्यमंत्री खुद दौड़ के वहां जाने लग गए जहां प्रॉब्लम हो रही थी।
अच्छा,
लेकिन जब पीछे कोई सिस्टम नहीं है, आज अरविंद केजरीवाल सरकार ने, आज हमारी सरकार ने एक सिस्टमिक चेंज किया है, तब तो आप समस्याओं पे काबू पा सकते हैं, वरना मुख्यमंत्री के दौड़ने से क्या होता। तो हुआ यह कि मुख्यमंत्री के दौड़ने से भी समस्याएं खत्म नहीं हुई और बढ़ती दिखाई दे रही थी।
हम्म,
अंत में साहिब सिंह वर्मा जी आकर हमारे इंडियन एक्सप्रेस के दफ्तर में बैठ गए।
आपके दफ्तर में बैठ गए मुख्यमंत्री खुद?
जी, इंडियन एक्सप्रेस, जी जी, बहादुर शाह जफर मार्ग पे एक्सप्रेस बिल्डिंग में मुख्यमंत्री स्वयं आ गए और उन्होंने कहा कि यह कैंपेन बंद कीजिए, ये संभव ये नहीं, आप ये तो बहुत बहुत नुकसान हो रहा है।
अच्छा, क्या बात कर रहे हैं।
शेखर गुप्ता साहब हमारे एडिटर हुआ करते थे।
अच्छा,
तो अंत में मुख्यमंत्री से हम लोगों ने कहा कि भाई आप ही ने कहा था कि सौ दिन में पानी की समस्या खत्म हो जाएगी, तो हम क्या कर रहे हैं, हम तो वही सौ दिन, निन्यानवे दिन, अट्ठानवे दिन गिन रहे हैं कि इसमें हम आपके खिलाफ क्या कर रहे हैं।
ठीक है, बिल्कुल।
लेकिन मुख्यमंत्री भी समझ गए थे कि अगर इस तरह का पहरुआ journalism होगा, इस तरह वॉचडॉग की तरह मीडिया काम करेगा तो बहुत मुश्किल हो जाएगी सरकार के लिए, लोगों को बेवकूफ़ बनाना बहुत मुश्किल हो जाएगा।
हम्म हम्म हम्म।
तो अंत में उन्होंने ये बयान दिया कि हमने सौ दिन में पानी से जुड़ी समस्याएं खत्म करने कर देने का कोई वायदा नहीं किया था।
उन्होंने कैमरे पे आके बोल दिया।
उन्होंने आके हमें जब ये बयान दे दिया, स्टेटमेंट दिया, तब हमने वो कैंपेन बंद किया। ये वही ऐतिहासिक चुनाव था जिसमें फिर सुषमा स्वराज जी बीजेपी की मुख्यमंत्री बनी चुनाव से ठीक पहले, और शीला दीक्षित जी ने चुनाव हराया उनको, और फिर पंद्रह साल तक शीला दीक्षित जी मुख्यमंत्री रही।
क्या बात कर
ये वो ऐतिहासिक चुनाव था। तो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि जो ये सिस्टमिक चेंज हुआ है, जो ग्राउंड पे काम हुआ है, पानी के लिए कितना सारा, कितना ढेर सारा काम हुआ है।
हम्म हम्म
आप देखिए ये सीवेज डिस्पोजल को लेके क्या कमाल काम हुआ है, बिजली को लेके क्या कमाल काम हुआ है, मोहल्ला क्लिनिक यानी कि जो प्राइमरी लेवल का हेल्थ केयर है उसको लेके टर्शरी से लेके टर्शरी लेवल तक क्या कमाल काम हुआ है। तो वो काम तब होगा, तब आप चीज़ों को फिक्स कर पाएंगे जब आप जमीन पे काम करेंगे। पहली बार कोई सरकार वो काम कर रही है, ये परेशानी है।
हम्म।
पॉलिटिशियंस जो आ, जिनका पेशा है पॉलिटिक्स, वो सोचते हैं कि अगर हमें भी यही काम करना पड़ेगा तो फिर हम पॉलिटिक्स में आएंगे क्यों, आएंगे क्यों?
आएंगे क्यों? सही बात।
ये व्यवस्था परिवर्तन किया आम आदमी पार्टी ने।
पर दीपक भाई, आप बहुत कुछ, मतलब आप एज अ कार्यकर्ता पार्टी में कितने समय से जुड़े हैं, आपने राजस्थान का प्रभार संभाला है, नेशनल ट्रेजरर रहे हैं पार्टी के, अरविंद जी का सेक्रेटेरिएट संभाला, और उसके साथ साथ मैं सुनते आ रहा हूँ कि आप बहुत कुछ अपना समय लगाकर निकालकर कुछ बच्चों की मदद करते हैं, लाइब्रेरी चलाते हैं, और उसके साथ साथ आप एक संगठन चलाते हैं। थोड़ा बताएं अपने समाज सेवा के बारे में।
वो ऐसा हुआ कि जब ये बात है दो हज़ार आठ की, उससे पहले से हम कुछ दोस्त, जिसमें सिद्धार्थ भी, जिसने मेरे साथ को ऑथर किया है, मेरा दोस्त है एनडीटीवी का जर्नलिस्ट, तो हम ये एनडीटीवी में हम साथ काम करते थे, और कुछ दोस्त जर्नलिस्ट दोस्त थे, उन्होंने सोचा कि केवल पत्रकारिता करना, नुक्ताचीनी करना, वॉचडॉग की भूमिका में रहने से हमें संतोष नहीं हो रहा था।
अच्छा। हम्म ओके।
हमें लग रहा था कि कुछ हम डायरेक्ट इंटरवेंशन करें, हम सीधे क्या मदद कर सकते हैं, हम भी तो कुछ करें।
हम्म हम्म हम्म
शालीन काम नहीं कर रहे हैं, गौरव काम नहीं कर रहे हैं, ये काम नहीं कर रहे हैं, ये ये मीडिया में हमारा काम हो सकता है, पर हम क्या कर रहे हैं।
हम्म हम्म
तो हम लोगों ने एक छोटा सा एक एक ऑर्गेनाइजेशन शुरू किया, भारत अक्षरा सोशल ऑर्गेनाइजेशन, जिसको हम बासो कहते हैं।
हम्म हम्म
उसमें हमने कई सारे इनिशिएटिव, जो दिल आया वो इनिशिएटिव चालू किए।
अच्छा।
आ, उसमें बहुत बढ़िया बढ़िया इनिशिएटिव चालू हुए। तो एक हम लोगों ने इनिशिएटिव चालू किया कि किताबें जो है ना, इनको आज़ाद करना है। अगर आप अपने घर भी जाएंगे तो आप देखें कि आपके यहाँ कितनी किताबें, उनमें से कितनी आपने पूरी पढ़ी हैं।
हम्म।
मालूम पड़ेगा शायद सात आठ दस परसेंट किताबें पूरी पढ़ी हैं। बाकी किताबों का क्या? बाकी किताबों को हमने उम्र कैद दे रखी है, वो हमारी अलमीरा में बंद है।
<laughs> उम्र कैद, हाँ।
उनमें से कुछ किताबें उनको दो उम्र कैद मिली है। पहले मेरे पिताजी ने बंद रखा, अब मैं बंद करके रखा हूं। उनकी रिहाई कभी नहीं होगी क्योंकि वो मेरे पिताजी की है।
<laughs> ओहो, अच्छा।
तो इस तरह से हजारों किताबों को आ, मैं हर घर में पचास साठ सत्तर किताबों को उम्र कैद मिली रहती है, ना उन्हें कोई पढ़ता है ना कोई उनको किसी को देता है।
हाँ।
तो हमने एक आंदोलन शुरू किया कि हर घर से किताब, हर घर को किताब, कि आप जो किताबें नहीं पढ़ रहे हैं, आपने पढ़ ली हैं, वो हमें दे दीजिए।
हाँ। अच्छा, बहुत खूबसूरत है,
तो ये हर घर तक पहुंचे और हर घर से निकले।
क्या बात।
तो किताबों की आज़ादी का आंदोलन चालू किया।
हम्म।
इसमें हमने इस तरह के कंट्रीब्यूशन से अट्ठारह पुस्तकालय शुरू किए।
हम्म।
तो जी जी, दिल्ली में चालू किए।
दिल्ली भर में? हम्म।
तो लोगों ने एक बड़ी बात कही हमसे कि लाइब्रेरियन रखना पड़ेगा, कैटलॉग बनाना पड़ेगा, इसमें इतना खर्चा लगेगा, हम लोग के पास बहुत रिसोर्सेज नहीं थे, वरना ये सारी किताबें चोरी हो जाएंगी।
हम्म। कितने साथी हैं आपके साथ जो ये सब काम कर रहे हैं?
आप तो बहुत सारे साथी हैं, आप तो पचास साठ लोग हैं जो हमारे संगठन में काम करते हैं।
अच्छा।
बड़ी मज़ेदार बात आपको बताना चाहता हूँ। लोगों ने कहा किताबें चोरी हो जाएंगी।
हम्म।
हमने कहा कि कोई मेंबरशिप नहीं है, जिसकी मर्जी किताब पढ़े, इशू करा ले जाए, वापस कर जाए। तो लोगों, हमारे साथियों ने भी कहा कि किताबें हमारी कीमती किताबें हैं, चोरी हो जाएंगी। आपको जान के अचंभा होगा कि हमारी किताबों की संख्या बढ़ी है, कम कहीं नहीं हुई आज तक।
अरे वाह।
बच्चे घरों में से लाके अपनी किताबें देते हैं। तो ये एक काम चालू किया। फिर हमने जो बच्चे देख नहीं सकते, जो विजुअली इम्पेयर्ड है, उनके लिए हम लोगों ने ऑडियो बुक्स और टॉकिंग बुक्स लाइब्रेरी शुरू की, पुणे में, नोएडा में और कानपुर में।
अरे वाह। अच्छा।
तो तीन लाइब्रेरीज हमने टॉकिंग बुक्स लाइब्रेरी शुरू की हैं।
हम्म।
अब उसमें हम लोग ज़रा, चूँकि बहुत टेक्नोलॉजी आ गई है, अब ऑनलाइन एक्सेस दे सकते हैं बच्चों को, तो बड़े पैमाने पे इसको ले जाएंगे।
हम्म।
लेकिन तीन टॉकिंग बुक लाइब्रेरीज हम कर रहे हैं। लेकिन जो बात बार बार विवेकानंद जी ने कही, गांधी जी ने कही, मैं उनको बहुत रिलीजियसली फॉलो करता हूं कि सबसे बड़ी गुलामी जो है वो है रोटी की गुलामी।
हम्म।
कोई भी रेस, कोई भी मुल्क तभी आगे बढ़ता है जब वो रोटी की गुलामी से आज़ाद हो जाता है, जब वहां पर लोगों को रोटी की चिंता नहीं होती।
हम्म।
जैसे हमें और आपको, शायद मैं टिफिन लेके नहीं चल रहा हूँ, हो सकता है आप भी ना लेके चलो, पर हमें पता है कि दोपहर को हम हमें खाना मिल जाएगा।
हम्म।
बहुत बड़ी तादाद है हिंदुस्तान में, सबसे बड़ी तादाद है पूरी दुनिया की, जिसको नहीं पता है कि आज उसको खाना मिलेगा या नहीं मिलेगा, फूड सिक्योरिटी नहीं है।
हम्म। मिलेगा या नहीं मिलेगा, कितनी बड़ी बात है।
तो हम लोगों की तो कोई औकात नहीं है, छोटे से हम लोग का ऑर्गेनाइजेशन है। हम लोगों ने एक एक किचन, कम्युनिटी किचन शुरू किया लाल बहादुर शास्त्री हॉस्पिटल में, जहां लगभग तीन सौ लोग रोज भोजन करते हैं। ये एक मुफ्त कम्युनिटी किचन है।
हम्म।
कभी आप चावल डोनेट कर देते हैं, ये दाल डोनेट कर देते हैं, ये घी डोनेट कर देते हैं, कोई ऐसे करके हम चार साल से एक किचन चला रहे हैं जहाँ पे करीब तीन सौ लोग रोज भोजन करते हैं।
अच्छा। तीन सौ लोग रोज़ भोजन करते कितना सुंदर।
जी जी जी। तो ये ये किसी आदमी का करिश्मा नहीं है, कोई बड़े से बड़ा धन्ना सेठ ही नहीं कर सकता।
और आपने, मैंने कभी नहीं देखा आपने ट्विटर पे इसके बारे में लिखा हो या कभी इससे कुछ
नहीं नहीं, कुछ ज़्यादा नहीं, ये हम लोग एक उसको चलाने में बस चले, हाँ सब चले जा रहे हैं, हम लोग के आपसी दोस्त चला लेते हैं।
प्रेम से चलाते हैं बस। कितना मतलब यही खूबसूरती है जो मतलब आम आदमी पार्टी के नेताओं में। कभी सुना किसी और नेता के बारे में, यदि कुछ थोड़ा कर लेते हैं तो कई गुना बताते हैं, और हम लोग सहज ही इतने बड़े बड़े काम आप लोग कर रहे हैं और कहीं कोई भनक नहीं है कि इसमें कुछ हमने तारीफ बटने की कोशिश की हो।
<laughs> ये बड़ा काम नहीं है एक्चुअली शाहीन भाई, मैं आपको बताऊं, ये जैसे एक पेड़ है, इसकी पत्तियां गंदी हो रही हैं, तो मैं अपनी तरफ की एक पत्ती साफ कर सकता हूँ।
हाँ। हम्म।
हमको ये अपनी संतुष्टि के लिए काम कर रहे हैं।
हम्म।
बड़ा काम तब होगा जब हम भूख को हरा सकें।
सही बात।
हम दिल्ली में आ, सर्दियों के दिनों में, मतलब ये समझ लीजिए कि करीब एक लाख लोग हैं जो होमलेस हैं, जिनको खाने की व्यवस्था नहीं है।
हम्म।
जब हम एक लाख लोगों को भोजन करा सके तो मैं सोचता था कि शायद हमने भूख को हरा दिया, दिल्ली पे हमने कब्जा कर लिया, भूख हार गई, भाग गई यहाँ से।
हम्म। हम्म।
लेकिन कोविड के टाइम से हमने देखा कि शायद ये तादाद तीन लाख से ज़्यादा है।
हम्म।
आप खुद जुड़े हुए थे उससे सीधे सीधे कि लोग आ, खाना खाने के लिए कैसे बेचारों को आना पड़ रहा था, खाना खाना पड़ रहा था, हम लोग पूरी ताकत लगा रहे थे, फिर भी लग रहा था कि हम शायद पूरा नहीं कर पा रहे।
बहुत मुश्किल है। बिल्कुल।
तो भूख बहुत ताकत से छिपी बैठी है और शिकार कर रही है, लोगों को मार रही है, भूखा रख रही है, और केवल भूख मार ही नहीं रही लोगों को, दरअसल वो आपसे सब कुछ छीन लेती है, आपकी इंटेलिजेंस छीन लेती है, आप कुछ और नहीं कर पाते हैं।
हम्म। हम्म।
आप दुनिया की सबसे इवॉल्व मशीनरी हैं, लेकिन आप कुछ भी कंट्रीब्यूट नहीं कर पाते सिवाय खाना ढूंढने और खाने के जो कुछ जानवर करते हैं। तो इससे आज़ादी लाना बहुत बड़ा काम है, हम बहुत छोटा काम कर पा रहे हैं अभी। केवल हम खुश हो सकते हैं कि हमने थोड़ा सा कुछ किया है, पर बदलाव को तो हम छू भी नहीं पाए, तो काम बहुत छोटा है, बड़ा नहीं।
सब ऐसे मिल मिल के ही वो कहते हैं थोड़े थोड़े बूंदों से ही घड़ा भरता।
जी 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 जी
और सरकारों की जिम्मेदारी है, वो सरकार, हमारी सरकार कितना जानती है, समझती है, पहचानती है।
जी
कोविड के समय में हम जानते हैं हमने स्कूलों को तब्दील कर दिया और वहाँ पर हमने खूब खूब बड़े बड़े लंगर चलाए, चलते रहे वो कितने महीनों तक।
ना जी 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 जी।
सरकार ने एक बार नहीं सोचा। ऐसे एग्जाम्पल कहीं और देखने को ही नहीं मिले। कोविड मैनेजमेंट एक बहुत बड़ा उदाहरण है सरकार की।
बेसिकली ये आप एक बहुत बड़ी बात कह रहे हैं। एक्चुअली जो बात हम पहले कह रहे थे उसी का हिस्सा है।
हाँ।
अगर आप सरकार चला रहे हैं तो आपकी जिम्मेदारी है, ये एक बात है, लेकिन आप एक इंसान हैं तो आपकी जो संवेदना है, जिसकी वजह से आप रात को सो नहीं पाते, आपको पता है कि मैं जाऊंगा खाना बांटने तो हो सकता है कोविड हो जाए, लेकिन आप जाके और सब जगह खाना बांट के आ रहे हैं, किचन चला रहे हैं।
हम्म। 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 हम्म।
जब संवेदना के स्तर पे आता है तब तो लोगों को अलग महसूस होता है। जब सरकार खाना पूरी कर रही होती है ना, वो चाहे कितने बड़े स्केल पे करे, उसका वो इंपैक्ट कभी नहीं हो सकता है।
हम्म।
जब आप प्यार से किसी को छूते हैं, प्यार से किसी के घर पहुंचते हैं। कोविड में शालीन जी लोगों के घर ये स्थिति हो गई कि रोटी भी खाने को नहीं थी। जब हम अंदर जाते थे, चावल की बोरी लाद के और जाके उनके घर जब डिलीवर करते थे ना, तो उनको ऐसा लगता था कहाँ से देवदूत आया, और हम लोग शर्मिंदा हो जाते थे कि मतलब हम लोग क्या हैं, कोई बड़े लोग नहीं है, कोई बड़ा काम नहीं कर रहे, just doing our bit, that's it.
अरे वाह। हम्म।
मतलब हर एक इंसान को करना चाहिए। तो वो संवेदना के स्तर पे ये स-, आम आदमी पार्टी, मेरा ये मानना है कि आम आदमी पार्टी एक जबरदस्त टैलेंट पूल है और दुनिया के जो खूबसूरत लोग हैं उन लोगों को अगर इकट्ठे कहीं पाना है तो आप आम आदमी पार्टी में आ जाइए।
और, और जो बचे हैं वो आते जाएं, ये जरिया उसी का है।
जी जी, एक्चुअली आपको कोई अच्छा काम, मैं आपको एक बहुत छोटी सी बात ये बताना चाह रहा हूँ।
हम्म।
जैसे हम लोग कुछ कुछ काम करते रहते हैं, आम आदमी पार्टी की ब्यूटी ये है कि मुझे अपने किचन के लिए कभी ज़रूरत, कभी दिक्कत नहीं आई कि आज क्या होगा।
हम्म।
कारण ये है कि जब कुछ नहीं है, मुझे फ़ोन आया मैनेजर के कि जी सर चावल एकदम ख़त्म हो गया या दाल एकदम ख़त्म हो गई। रैंडम फ़ोन बुक से किसी को उठा लीजिए, शालीन भाई, अरुणोदय भाई, नागेंद्र भाई, पचास किलो चावल भेज दो, सौ किलो चावल भेज, कि-, कितने पैसे का होगा, पैसे ले लो, पैसे नहीं है आप चावल ही भेज दो, या आप बात कर लो मैनेजर से उसको दिला।
कितनी खूबसूरत बात है। हम्म।
मुझे नहीं ध्यान पड़ता कि किसी एक आदमी ने कभी एक बार भी मुझे ना कहा हो। ऐसे चल रही है, इसलिए कभी ना कहिए कि हम चला रहे हैं, वो और लोग हैं, उनका कहीं कोई नाम नहीं, कभी उन्होंने कोई पूछा नहीं, उनके लिए कोई ट्वीट नहीं, कोई फेसबुक नहीं, तब भी तो ये दुनिया के जो खूबसूरत लोग हैं, जो अपने आसपास की दुनिया को खूबसूरत बनाना चाहते हैं ना, वो सब इकट्ठे आके आम आदमी पार्टी बन गई है।
सही बात।
That is the beauty. तो ऐसे जो लोग हैं वो और खिंचते चले आएंगे।
हम्म।
यही अकेली होप है हिंदुस्तान की।
बिल्कुल।
इस गंदगी में, इस नफरत में, गुस्से में भरे हुए लोगों की जब मैं भीड़ देखता हूं तो केवल एक चीज ऐसी होती है जो मुझे भरोसा देती है कि कल बेहतर हो सकता है। वो वही अच्छे लोग हैं जो अपना देश, अपना समाज, अपने आसपास की दुनिया को खूबसूरत बनाने के लिए कुछ सैक्रिफाइस कर रहे हैं, कम से कम कुछ।
हम्म।
और जब आप जिंदगी से अपनी कुछ देंगे, अपने कंफर्ट्स में, अपने रिसोर्सेज में कुछ कट करेंगे, तभी आप कंट्रीब्यूट कर सकते हैं।
हम्म। बिल्कुल।
तो वो लोग, मुझे लगता है आम आदमी पार्टी के बारे में सबसे खूबसूरत बात यह है।
हम्म। परिवार में अपनी आपकी धर्मपत्नी, बच्चे खुश रहते हैं आपसे? इतना समय आप उनको, उनका समय चुरा कर पार्टी को, समाज को देते हैं?
हाँ, मैं जब छोटा था तो हमारे यहाँ एक कविता थी हिंदी पाठ्यपुस्तक में कि वो चांद जो है अपनी माँ के पास जाके कहता है कि हटकर बैठा चांद एक दिन माता से ये बोला कि माँ मुझको भी एक झिंगोला सिलवा दे, मैं ऐसे घूमता हूँ ना बड़ा ठंडा रहता है तो बहुत सर्दी लगती है, तो सिलवा दे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उसकी माँ कहती है कि कभी तू इतना बड़ा हो जाता है, कभी इतना छोटा हो जाता है, तेरा नाप कौन लेगा।
<laughs>
तो आम आदमी पार्टी में, अ, मेरी, मेरी दुनिया बदल दी।
हाँ। हम्म।
राजस्थान के लिए मुझे आदेश हुआ जाने के लिए, तो एक साल में राजस्थान चला गया, तो मैं एकदम ही गायब हो गया।
हम्म। हम्म।
कभी पंद्रह दिन मैं घर पे ही होता हूँ, मैं कुछ नहीं कर रहा होता हूँ, तो और कभी ज़्यादा व्यस्त होता हूँ, भाग रहा होता हूँ, इलेक्शंस हैं यहाँ वहाँ।
हम्म।
तो ये संभव ही नहीं था कि पूरे परिवार के बिना कंट्रीब्यूशन के, बहुत सारे दोस्तों के बिना कंट्रीब्यूशन के हम कुछ कर पाते। इसलिए एक चीज़ आम आदमी पार्टी में मैंने सीखी, वो आपका अहंकार खत्म कर देती है। आपके अंदर ये बात कभी नहीं आती ये मैंने किया, क्योंकि आपको अंदर से पता होता है ये मैंने नहीं किया है, इसमें इसमें बहुत लोगों का कंट्रीब्यूशन है, मेरे गुरुज का कंट्रीब्यूशन है, मेरे सीनियर्स का कंट्रीब्यूशन है, मेरी फैमिली का कंट्रीब्यूशन है, मेरे दोस्तों का कंट्रीब्यूशन है, मेरे साथियों का, को वर्कर्स का इतना ज़्यादा।
हम्म। इसमें बहुत लोगों का कंट्रीब्यूशन है। हम्म।
फिर मैं देखता हूं कि मेरा कंट्रीब्यूशन उसमें बिल्कुल बहुत छोटा सा बचता है।
क्या बात,
तो इससे आपका अहंकार नष्ट होता है कि मैं ये कर रहा हूं।
वाह।
तो ये हर एक इनिशिएटिव में यही चीज़ समझ में आई है।
पेरेंट्स कहाँ रहते हैं अभी?
पेरेंट्स मेरे साथ रहते हैं और दो तीन महीने कानपुर में रहते हैं, जो मेरा नेटिव प्लेस है, हमारा घर है। बाकी समय मैं, हाँ हाँ, आज <laughs> आज ही जा रहा हूँ दोपहर बाद।
जाते रहते हैं आप? अच्छा, कानपुर जा रहे हैं।
हाँ, दोपहर बाद मेरी ट्रेन है, मैं कानपुर जा रहा हूँ,
मेन सिटी कानपुर में या कोई गाँव है?
मेन सिटी कानपुर में।
मेन सिटी कानपुर में।
जी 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 हाँ, कानपुर में मेरा बचपन बीता और वहाँ पे रामकृष्ण मिशन के संपर्क में वहीं आया।
तो बचपन आपका वहीं बीता?
रामकृष्ण मिशन स्कूल में पढ़ता था, हमारे शहर का बढ़िया स्कूल है, फिर सेंट्रल स्कूल में पढ़ता था।
क्या बात
तो कानपुर से मुझे बहुत मोहब्बत है, बड़ा लगाव है मेरा। मुझे लगता है कि एक दिन मैं वहाँ फुल टाइम जाके वापस कुछ काम कर पाऊंगा अपने लोगों के लिए।
है, सबका ये ख्वाब रहता है। और यहाँ से समय शहर, ये ऐसी लोकेशंस कितनी हैं जहाँ इतनी हरियाली हो और इतना समय बिता पाएँ।
हाँ हाँ, सच बात है।
शहर में आबादी बढ़ती जा रही है और हम लोग तो ऐसा लगता है जैसे घोंसला, एक घोंसला यहाँ है और नेटिव घोंसला वहीं है, वहीं जाकर हमें वो शांति मिलती है।
जी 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 जी। मैं जब छोटा था शालीन भाई, तो आ, हम लोग हिंदी से मेरा बड़ा बड़ा लगाव रहा।
हम्म। हाँ,
हमारे यहाँ कविता थी कि सुंदर होंगे देश बहुत से, बहुत बड़ी है ये धरती, पर अपनी माँ अपनी ही है, अमित प्यार जो है करती है ना।
क्या बात, बिल्कुल।
तो आ, आपने देखा होगा जो दुनिया का सबसे मेटलिस्टिक आदमी होगा वो अपने लिए बहुत ही खूबसूरत प्रेमिका या बहुत ही खूबसूरत पत्नी की तलाश तो करता है, पर बहुत खूबसूरत माँ की तलाश नहीं करता है।
हम्म। हम्म। हर माँ खूबसूरत होती है,
हर माँ उतनी खूबसूरत होती है और सबसे खूबसूरत होती है। तो इसलिए कानपुर से, जन्मभूमि से जो लगाव होता है, भगवान राम ने भी कहा है कि जननी जन्मभूमि स्वर्गदपि स्वर्गादपि गरीयसी।
क्या बात। जननी जननी भूमश्च।
तो वो उनका जो लगाव है वो अवधपुरी ममपुरी सुहावन जो है ना, तो वो सबके लिए सबका सच है।
आप, आप, आपका, आपकी शैली में, आपकी बातचीत के तरीके में, और मैंने तो आपकी रिपोर्टिंग उस समय की नहीं देखी, पर आपकी रिपोर्टिंग में भी यूपी का एहसास बिल्कुल दिखता होगा।
हाँ जी बिल्कुल, ठोक के कानपुरिये हैं, उत्तर प्रदेश वाले हैं, यूपी आप देखें ना हमारे आ, मैं आपको एक मज़ेदार वाकया बताऊं। मैं चंडीगढ़ गया ब्यूरो चीफ बन के अमर उजाला का,
हाँ। हाँ।
तो मेरी रिपोर्टर जो थी, क्राइम रिपोर्टर, मुझे ले गई आईजी पुलिस के पास, भीमसेन बस्सी जी जो दिल्ली के पुलिस कमिश्नर बने, ये आईजीपी थे।
हम्म। <laughs> अच्छा।
तो इन्होंने मुझसे कहा, बस्सी साहब ने, कि आपको तो बहुत अच्छा लगा होगा चंडीगढ़ आके। मैंने कहा हाँ जी अच्छा लगा।
हम्म।
बोले कि आपने देखा होगा कितना खूबसूरत शहर है। हमने कहा हाँ जी बहुत खूबसूरत शहर है। बोले आप कहाँ से आते हैं? तो मैंने कहा मैं कानपुर से आता हूँ। बोले तो फिर तो आपको और अच्छा लगा होगा।
<laughs>
मैंने कहा क्यों? बोले मतलब जिस तरह का यहाँ बिजनेस है, जिस तरह के एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस हैं, जिस तरह का शहर है ये।
हाँ।
मैंने कहा पता नहीं, मुझे नहीं लगा।
हाँ।
मेरे शहर से तीन किलोमीटर पे आईआईटी कानपुर है, ऐसा कोई इंस्टीट्यूट मुझे चंडीगढ़ में नहीं दिखा।
हाँ।
मेरे शहर से रेमंड्स आते हैं, जेके ग्रुप आता है, मेरे शहर से कोठारीज आते हैं, इतना बड़ा कोई बिजनेसमैन भी मुझे यहाँ नहीं मिला।
हम्म। हम्म। हम्म।
मेरे शहर में गंगा बहती है, पाँच हजार साल से सभी संस्कृतियाँ नदियों दरिया के किनारे हुई हैं, यहाँ मुझे कोई दरिया भी नहीं दिखाई देती।
हम्म।
मुझे तो लगता है, तो मैंने कहा ये तो मुझे एक बड़ा सा वेटिंग हॉल लगता है, सबके हाथ में एक आ, एक ब्रीफकेस है, आप किसी से भी बड़ी इजीली पूछ सकते हैं कि आप कहाँ के रहने वाले हैं।
क्या रिएक्शन था उनका? हम्म।
मैंने कहा मेरे शहर में कोई किसी से ये नहीं पूछ सकता कि आप कहाँ के रहने वाले हैं।
हम्म।
आप, हमारा शहर जो है वो हसरत मोहानी और गणेश शंकर विद्यार्थी का शहर है। हमारा शहर आ, मतलब मैं तो मैं I am in love with my town.
बिल्कुल, सबको वही प्यार होता है अपने शहर से।
Ji ji ji
आपने समय दिया, बहुत बहुत शुक्रिया, और आपसे मिलते रहेंगे और आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं तक, आम जनमानस तक, आपके पुराने मित्रों तक ये सारे मैसेज पहुंचेंगे जो उसको देखेंगे।
thank you. वाह, मैं ये बताना चाहता हूं आप लोगों को
हाँ।
कि अगर आपने आम आदमी पार्टी को नहीं जिया तो क्या जिया।
क्या जी
ये जिंदगी का एक कमाल एक्सपीरियंस है आम आदमी पार्टी।
हाँ। हम्म।
अगर आपके जिंदगी में आम आदमी पार्टी नहीं हुई तो फिर समझिए कुछ नहीं हुआ। हम लोग पढ़ते थे तो एक वो कहावत है ना लाहौर के बारे में कि जे लाहौर नहीं वेख्या वो जमया नहीं।
हाँ।
तो जिसकी जिंदगी में आम आदमी पार्टी नहीं हुई, जिसको इस आंदोलन से मोहब्बत नहीं हुई, उसने शायद इस जिंदगी में कुछ महत्वपूर्ण खो दिया या उसे हुआ वो मिला नहीं।
हाँ। हम्म।
मैं आपको दावे से कह सकता हूं कि अगर आप आम आदमी पार्टी में हैं या आम आदमी पार्टी ज्वाइन करते हैं तो आप कभी बूढ़े नहीं होंगे, आप एजिंग खत्म हो जाएगी। और इतनी कमाल जिंदगी है यहां, इतने अकम्प्लिशमेंट्स हैं।
हम्म।
और इसके बाद जब हमारी यात्रा खत्म होगी और जब हम इस दुनिया को छोड़ेंगे तो जैसा मैंने बताया बहुत संतोष के साथ कि हाँ इस जिंदगी में जो करना था, जितने काम अच्छे करे सब कर लिए, बड़े बड़े अकम्प्लिशमेंट है, कमाल है। अगर आप आम आदमी पार्टी में हैं तो आप बहुत भाग्यशाली हैं, और अगर आम आदमी पार्टी में नहीं है तुरंत कूद पड़िए और बदल दीजिए इस देश को और इस दुनिया को।
आ जाइए हमारे साथ।
Thank you,
चलिए दीपक भाई, शुक्रिया, आ जाइए।
thank you, thank you भाई।